विविध अध्याय नौ। पहला, भारत में प्रथम पुरुष। पहला, भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck. दूसरा, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल जो भारत का प्रथम वायसराय बना लॉर्ड कैनिंग। तीसरा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम सभापति व्योमेश चंद्र बनर्जी। चौथा, स्वतंत्र प्रथम का प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। पांचवा, आईसीएस में सफल होने वाला प्रथम भारतीय सत्येंद्र नाथ टैगोर। छठा, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। सातवां, अंतरिक्ष में पहुँचने वाला प्रथम भारतीय राकेश शर्मा। आठवां, संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। नौवां, स्वतंत्र भारत का प्रथम commander in chief general Cariappa. दसवां, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय रविंद्रनाथ ठाकुर। ग्यारहवां, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश डॉक्टर नागेंद्र सिंह। बारहवां, भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तेरहवां, फील्ड प्रथम फील्ड मार्शल जनरल मानेकशॉ। चौदहवां, संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। पंद्रहवां, इंग्लिश चैनल को पार करने वाला प्रथम भारतीय मिहिर सेन। सोलहवां, राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी। सत्रहवां, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाला प्रथम भारतीय श्री शंकर कुरुप। अठारहवां, भारतीय गणराज्य के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन। उन्नीसवां, पाक स्ट्रेट तैराकी प्रतियोगिता जीतने वाला प्रथम व्यक्ति वैद्यनाथ। बीसवां, लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष गणेश वासुदेव मावलंकर। इक्कीस, भारत में प्रिंटिंग प्रेस का प्रचलन करने वाला प्रथम व्यक्ति जेम्स हिकी। बाईसवां, स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री अब्दुल कलाम आजाद। तेईसवां, भारत गण, भारतीय गणराज्य के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। चौबीस, स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। पच्चीस, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल। छब्बीस, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। सत्ताईस, भारत के भारत के प्रथम वायु सेनाध्यक्ष एयर मार्शल एस मुखर्जी। अट्ठाईस, भारतीय जल सेना का प्रथम सेनाध्यक्ष vice admiral R D Katari. उनतीस, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा। तीस, भारत के प्रथम परमवीर चक्र पाने वाला व्यक्ति मेजर सोमनाथ शर्मा। इकतीस, भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी आईएनएस चक्र। बत्तीस, भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक सी वी रमन भौतिकी। तैंतीस, भारत का प्रथम पनडुब्बी आईएनएस कावेरी। चौंतीस, चिकित्सा शास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय मूल के वैज्ञानिक हरगोविंद खुराना। पैंतीस, भारत का प्रथम विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत। छत्तीस, भारत का भ्रमण करने वाला प्रथम चीनी यात्री फाह्यान। सैंतीस, भारत का प्रथम मध्यम दूरी वाला मिसाइल अग्नि।
अड़तीस, भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाला प्रथम भारतीय मूल के वैज्ञानिक चंद्रशेखर सुब्रमण्यम। उनतालीस, भारत का प्रथम प्रेक्षा पात्र पृथ्वी 250 किलोमीटर मार्ग करने वाला। चालीस, स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय सैफुद्दीन किचलू। इकतालीस, भारत के प्रथम आणविक केंद्र तारापुर। बयालीस, मैक्स मैक्स के अवार्ड पाने वाला प्रथम भारतीय आचार्य विनोबा भावे। तिरतालीस, भारत का प्रथम खुला विश्वविद्यालय आंध्र प्रदेश ओपन विश्वविद्यालय। चवालीस, भारत में सबसे अधिक मतों से चुनाव जीतने वाला सांसद पी वी नरसिम्हा राव। पैंतालीस, भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने वाला प्रधान प्रथम मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी 1950। छियालीस, भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज हॉकिंस। सैंतालीस, प्रथम एशियाई खेल का आयोजन दिल्ली उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। अड़तालीस, भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन। उनचास, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में प्रथम मुस्लिम सभापति बदरुद्दीन तैयब। पचास, भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश जस्टिस हरिलाल जे कानिया। इक्यावन, राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पेश करने वाले पहले व्यक्ति हसरत मोहानी। बावन, भारत का प्रथम विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय। तिरपन, बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाला भारतीय शेरपा अंग दोरजी। चौवन, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी नागरिक खान अब्दुल गफ्फार खान। पचपन, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय डॉक्टर अमर्त्य सेन। दूसरा, भारत में प्रथम महिला। पहला, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी। दूसरा, भारत की प्रथम महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू। तीसरा, भारत की प्रथम महिला शासिका रजिया सुल्तान। चौथा, भारत की प्रथम महिला आईपीएस किरण बेदी। पांचवा, प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी। छठा, प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री राजकुमारी अमृत कौर। सातवां, प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर एनी बेसेंट। आठवां, सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश ए फातिमा बीबी। नौवां, अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला नीरजा मिश्र। दसवां, संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला भारतीय राजदूत विजयलक्ष्मी पंडित। ग्यारहवां, इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम महिला भारतीय महिला आरती साहा। बारहवां, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला मदर टेरेसा। तेरहवां, एवरेस्ट शिखर पर पहुँचने वाली प्रथम महिला बछेंद्री पाल। चौदहवां, मिस वर्ल्ड बनने वाली प्रथम महिला कुमारी रीता फारिया। पंद्रहवां, एवरेस्ट पर लगातार दो बार चढ़ने वाली प्रथम महिला संतोष यादव। सोलहवां, मिस यूनिवर्स बनने वाली प्रथम महिला सुष्मिता सेन। सत्रहवां, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम महिला श्रीमती इंदिरा गांधी। अठारहवां, ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला आशा पूर्णा देवी। उन्नीस, अर्जुन पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला एन लैम्सडेन हॉकी उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी। बीसवां ओलंपिक में कोई पदक पाने वाली प्रथम महिला कर्णम मल्लेश्वरी कांस्य पदक। इक्कीस, अर्जुन एवं राजीव गांधी खेल रत्न दोनों पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला Kunj Rani grand old lady. तीसरा भारत में सर्वाधिक बड़ा, लंबा एवं ऊँचा। पहला सबसे लंबा सड़क का पुल महात्मा गांधी सेतु पटना। दूसरा सबसे बड़ा पशुओं का मेला सोनपुर बिहार। तीसरा सबसे ऊँची मीनार कुतुब मीनार दिल्ली। चौथा सबसे बड़ी झील वुलर झील जम्मू कश्मीर। पांचवा सबसे ऊँचा बाँध भाखड़ा बाँध पंजाब। छठा सबसे बड़ा रेगिस्तान थार राजस्थान। सातवां सबसे बड़ा गुफा मंदिर कैलाश मंदिर एलोरा। आठवां सबसे बड़ा चिड़ियाघर जूलॉजिकल गार्डन कोलकाता। नौवां सबसे बड़ी मस्जिद जामा मस्जिद दिल्ली। दसवां सबसे ऊँची चोटी काराकोरम केटू। ग्यारहवां सबसे लंबी सुरंग जवाहर सुरंग जम्मू कश्मीर। बारहवां सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा पश्चिम बंगाल। तेरहवां सबसे अधिक वनों का राज्य मध्य प्रदेश। चौदहवां सबसे बड़ा कॉरिडोर रामेश्वर मंदिर तमिलनाडु। पंद्रहवां सबसे ऊँचा झरना जोग या गरसोम्पा कर्नाटक। सोलहवां सबसे लंबी सड़क ग्रैंड ट्रंक रोड। सत्रहवां सबसे ऊँचा दरवाज़ा बुलंद दरवाज़ा। अठारहवां सबसे लंबी नदी गंगा नदी। उन्नीसवां सबसे बड़ा अजायब घर कोलकाता अजायब घर। बीसवां सबसे बड़ा गुंबज गोल गुंबज बीजापुर। इक्कीस सबसे ऊँची मूर्ति गोमेते गोमतेश्वर कर्नाटक। बाईसवां सर्वाधिक वर्षा का स्थान मानसिनराम मेघालय। तेईस सबसे बड़ा लीवरपूल हावड़ा ब्रिज कोलकाता। चौबीस सबसे लंबी नहर इंदिरा गांधी नहर राजस्थान। पच्चीस सबसे लंबा प्ले, रेलवे प्लेटफॉर्म खड़गपुर पश्चिम बंगाल। छब्बीस सबसे विशाल stadium Yuva Bharati Salt Lake Kolkata. सत्ताईस सबसे अधिक आबादी वाला शहर मुंबई महाराष्ट्र। अट्ठाईस सर्वाधिक शहरी क्षेत्र वाला राज्य महाराष्ट्र। उनतीस सबसे लंबा रेल मार्ग जम्मू से कन्याकुमारी। तीस सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह मुंबई महाराष्ट्र। इकतीस सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग राष्ट्रीय राजमार्ग नंबर सात वाराणसी से कन्याकुमारी। बत्तीस सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य गुजरात 1200 किलोमीटर। तैतीस खारे पानी की सबसे बड़ी झील चिल्का झील उड़ीसा। चौंतीस मीठे पानी की सबसे बड़ी झील वुलर झील जम्मू कश्मीर। पैंतीस भारत की सबसे लंबी सहायक नदी यमुना नदी। छत्तीस दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी। सैंतीस सबसे लंबा बाँध हीराकुड बाँध उड़ीसा। अड़तीस भारत का सर्वोच्च शौर्य सम्मान परमवीर चक्र। उनतालीस भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न। चालीस सबसे बड़ा गुरुद्वारा स्वर्ण मंदिर अमृतसर। इकतालीस सबसे बड़ा गिरजाघर सेंट कैथेड्रल गोवा।
बयालीस सबसे ऊँचा टीवी टावर पीतमपुरा, नई दिल्ली। तिरतालीस सबसे लंबी तटरेखा वाला दक्षिण भारत का राज्य आंध्र प्रदेश 1100 किलोमीटर। चवालीस सबसे लंबा समुद्र तट मरीना बीच चेन्नई। पैंतालीस सबसे अधिक मार्ग बदलने वाली नदी कोसी नदी। छियालीस सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद सागर भाखड़ा नंगल। सैतालीस सबसे गहरी नदी घाटी भागीरथी व अलकनंदा। अड़तालीस डेल्टा न बनाने वाली सबसे बड़ी नदी नर्मदा व ताप्ती। उनचास सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित युद्ध स्थल सियाचिन ग्लेशियर। पचास सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली ब्रह्मपुत्र नदी असम। इक्यावन सबसे बड़ा तारामंडल बिरला प्लेनेटोरियम कैलकाटा। बावन सबसे ऊँचा हवाई पत्तन लेह लद्दाख। चौथा विश्व में प्रथम पहला एवरेस्ट शिखर पर पहुँचने वाला पहला व्यक्ति शेरपा तेजिंग तथा सर एडमंड हिलरी। दूसरा उत्तरी ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति रॉबर्ट पियरी। तीसरा दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति एमडड सेन। चौथा विश्व का पहला धर्म सनातन धर्म। पांचवा पुस्तक मुद्रित करने वाला पहला देश चीन। छठा कागजी मुद्रा जारी करने वाला पहला देश चीन। सातवां सिविल सेवा प्रतियोगिता शुरू करने वाला पहला देश चीन। आठवां संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति जॉर्ज वॉशिंगटन। नौवां ब्रिटेन का प्रथम प्रधानमंत्री रॉबर्ट वॉलपोल। दसवां संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रथम महासचिव ट्रिगवेली नॉर्वे। ग्यारहवां शिक्षा को अनिवार्य करने वाला प्रथम देश प्रशा। बारहवां प्रथम फुटबॉल विश्व कप जीतने वाला देश उरुग्वे। तेरहवां संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश संयुक्त राज्य अमेरिका। चौदहवां पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर जनरल मोहम्मद अली जिन्ना। पंद्रहवां गुट निरपेक्ष आंदोलन के प्रथम सम्मेलन का आयोजन स्थल बेलग्राड।
अध्याय नौ चल रहा है, पृष्ठ चार सौ सैंतीस। सत्रह, वायुयान से पहली उड़ान भरने वाली व्यक्ति राइट बंधु। अठारह, विश्व के चारों ओर समुद्री यात्रा करने वाला प्रथम व्यक्ति फर्डिनेंड मैगलन। चीन पहुँचने वाला प्रथम यूरोपियन मार्कोपोलो। चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश संयुक्त राज्य अमेरिका। बीस, कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपण करने वाला प्रथम देश। इक्कीस, आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन करने वाला प्रथम देश यूनान। बाईस, राष्ट्रपति डॉक्टर सन यात सेन। तेईस, प्रथम नगर जिस पर परमाणु बम गिराया गया हिरोशिमा जापान। चौबीस, सर्वाधिक पशुओं वाला देश भारतवर्ष। पच्चीस, भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज हॉकिंस। छब्बीस, विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय तक्षशिला विश्वविद्यालय भारत। सत्ताईस, चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति नील आर्मस्ट्रॉन्ग। अट्ठाईस, अंतरिक्ष में पहुँचने वाले प्रथम व्यक्ति मेजर यूरी गागरिन रूस के।
उनतीस, अंतरिक्ष में भेजा जाने वाला प्रथम अंतरिक्ष शटल कोलंबिया। तीस, मंगल ग्रह पर उतरने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान वाइकिंग एक। इकतीस, इंग्लैंड की प्रथम महिला प्रधानमंत्री मार्गरेट थैचर। बत्तीस, किसी मुस्लिम देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान। तैतीस, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री श्रीमती एस बंदारनाइके श्रीलंका। चौंतीस, अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला वेलेंटीना तेरेश्कोवा रूस की। पैंतीस, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला जुंको तेबई जापान की। छत्तीस, ब्रिटेन की पहली रानी जेन। सैंतीस, संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला सभापति श्रीमती विजयलक्ष्मी पंडित। अड़तीस, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम यूरोपवासी महान सिकंदर। उनतालीस, उत्तरी ध्रुव पर पहुँचने वाली प्रथम महिला मिस फ्रान। चालीस, अंटार्कटिका महाद्वीप पर पहुँचने वाली प्रथम महिला कैरोलिन मिकलसन। इकतालीस, पृथ्वी का मानचित्र बनाने वाला प्रथम व्यक्ति एनेक्सिमेंडर। बयालीस, विश्वकोश संकलन करने वाला प्रथम व्यक्ति एस्पेओसिप्स एथेंस के। तियालीस, सर्वाधिक उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति रिचर्ड वॉस। चवालीस, विंबलडन ट्रॉफी जीतने वाला पहला एशियन व्यक्ति आर्थर ऐश। पैंतालीस, साहित्य के प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति रेने एफ ए एवं सुल्ली प्रद्रोम। शांति के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति जीन एफ ड्यूनाइट ड्यूनॉन्ट एवं फ्रीडरिक पेरी। सैंतालीस, भौतिक विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति डब्ल्यू के रॉइंजन। अड़तालीस, रसायन विज्ञान में प्रथम नोबेल एच वेंटहॉफ। उनचास, चिकित्सा विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति ए ई वॉन बैरिग। पचास, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति रॉगर फिश एवं जॉन टिनबर्गेन। पाँच, विश्व में सर्वाधिक बड़ा, छोटा, लंबा एवं ऊँचा। एक, सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया। दो, सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया। तीन, सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर। चार, सबसे गहरा महासागर प्रशांत महासागर। पाँच, सबसे बड़ा नगर क्षेत्रफल की दृष्टि से लंदन, ग्रेट ब्रिटेन में। छह, सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से रूस। सात, सबसे छोटा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से वेटिकन सिटी। आठ, सर्वाधिक जनसंख्या का देश चीन। नौ, सर्वाधिक निर्वाचक संख्या का देश भारत। दस, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व अंटार्कटिका। ग्यारह, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश सिंगापुर। बारह, सर्वाधिक आबादी वाला नगर टोक्यो, जापान। तेरह, सबसे कम आबादी वाला नगर वेटिकन सिटी।
चौदह सबसे लंबी सीमा वाला देश कनाडा। पंद्रह सबसे छोटी सीमा वाला देश जिब्राल्टर। सोलह सर्वाधिक सीमाओं वाला देश चीन, तेरह देशों के साथ इसकी सीमा मिलती है। सत्रह सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड। अठारह सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब प्रायद्वीप। उन्नीस सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया। बीस सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली ब्रह्मपुत्र नदी पर है आसाम में। इक्कीस सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन भारत। बाईस सबसे लंबी नदी नील नदी मिस्र में। तेईस सबसे बड़ी नदी चौड़ाई एवं बहाव की दृष्टि से अमेजन दक्षिण अमेरिका में। चौबीस सबसे छोटी नदी डी नदी संयुक्त राज्य अमेरिका में। पच्चीस सबसे बड़ा सागर दक्षिणी चीन सागर। छब्बीस सबसे विशाल उपसागर हडसन उपसागर। सत्ताईस सबसे विशाल खाड़ी मैक्सिको की खाड़ी। अट्ठाईस सबसे लंबी सहायक नदी मेडिरा यह अमेजन की सहायक नदी है। उनतीस सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी राइन नदी जर्मनी में। तीस अंतःसागरीय नदी क्रॉमवेल धारा। इकतीस सबसे लंबा मुहाना ओब नदी का मुहाना रूस में। बत्तीस सबसे बड़ी नहर स्वेज नहर। तैतीस सबसे व्यस्त शहर, सबसे व्यस्त नहर, सॉरी, कील नहर। चौंतीस सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर रूस में। पैंतीस सबसे बड़ी ताजे पानी की झील सुपीरियर झील अमेरिका में। छत्तीस सबसे गहरी झील बैकाल झील रूस में। सैंतीस झील के अंदर झील मैनीटो कनाडा में। अड़तीस सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील नौकायन के लिए टिटिकाका दक्षिण अमेरिका में। उनतालीस सबसे बड़ा लेगून लेगोआ डॉस पैटोस ब्राज़ील में। चालीस सबसे ऊँचा जलप्रपात या झरना साल्टो एंजल कैरोना नदी पर वेनेजुएला में। इकतालीस सबसे बड़ा जलप्रपात गुआयरा एल्टो पराना नदी पर। बयालीस सबसे चौड़ा जलप्रपात खोन जलप्रपात लाओस में। तियालीस सबसे बड़ा जल डमरू मध्य डेविस जल डमरू मध्य ग्रीनलैंड एवं बैफिन द्वीप के बीच में। चवालीस सबसे सकरा जल डमरू मध्य यूनान एवं योबिया द्वीप के मध्य एजियन सागर में। पैंतालीस सबसे बड़ा गल्फ मैक्सिको का गल्फ। छियालीस सबसे विशाल जलसंधि टार्टार जलसंधि रूस एवं सखालिन द्वीप के मध्य। सैतालीस सबसे चौड़ी जलसंधि डेविस जलसंधि ग्रीनलैंड एवं बैफिन द्वीप के मध्य। अड़तालीस सबसे ऊँचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट हिमालय में, नेपाल में।
उनचास सबसे ऊँची पर्वतमाला हिमालय एशिया में, पर्वतमाला एंडीज दक्षिण अमेरिका में। इक्यावन सबसे ऊँचा पठार पामीर तिब्बत का पठार। बावन सबसे नीची पहाड़ी बुकिट टॉमसन ब्रुनेई में। तिरपन सर्वाधिक ऊँचा ज्वालामुखी दक्षिण अमेरिका में। चौवन सबसे विशाल ज्वालामुखी मोनालोआ हवाई द्वीप में। पचपन सबसे की रूस में। छप्पन सबसे बड़ा बाँध कंक्रीट का ग्रैंड कूली बाँध कोलंबिया नदी पर अमेरिका में। सत्तावन सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म खड़गपुर, पश्चिम बंगाल, भारत। अट्ठावन सबसे बड़ा railway station Grand Central Terminal New York का। उनसठ सबसे लंबी रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेलवे जो लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टक तक जाता है। साठ सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित रेलवे स्टेशन सोंदोर बोलिविया में। इकसठ सबसे बड़ी रेल सुरंग सीकन रेल सुरंग जापान में। बासठ सबसे बड़ी सड़क सुरंग सेंट गोतार्ड स्विट्जरलैंड में। तिरसठ सबसे ऊँची सड़क लेह मनाली मार्ग भारत में। चौसठ सबसे बड़ा सड़क पुल महात्मा गांधी सेतु पटना, भारत। पैंसठ सबसे बड़ा राजमार्ग ट्रांस कैनेडियन राजमार्ग। छियासठ सबसे ऊँचा नगर वेंचुआन तिब्बत में। सड़सठ सबसे ऊँची राजधानी लापाज बोलिविया में। अड़सठ सबसे विशाल दलदल प्रीपेट दलदल साइबेरिया क्षेत्र में। उनहत्तर सबसे बड़ा रेगिस्तान सहारा अफ्रीका में। सत्तर एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान गोबी मंगोलिया में। इकहत्तर सबसे ठंडा प्रदेश बरखोयांस्क साइबेरिया में। बहत्तर सबसे बड़ी मस्जिद जामा मस्जिद दिल्ली भारत में। तिहत्तर सबसे ऊँची मस्जिद सुल्तान हसन मस्जिद काहिरा मिस्र। चौहत्तर सबसे ऊँची मीनार कुतुब मीनार भारत। पचहत्तर सबसे बड़ा गिरजाघर Basilica of Saint Peter Vatican Italy. छिहत्तर सबसे बड़ा महल वेटिकन सिटी पैलेस इटली। सतहत्तर सबसे बड़ा tower CN tower Toronto Canada में। अठहत्तर सबसे लंबी दीवार चीन की दीवार। उन्यासी सबसे बड़ा स्टेडियम स्टारहोव स्टेडियम प्राग चेकोस्लोवाकिया में। अस्सी सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम सुपरडोम ल्यूसियाना संयुक्त राज्य अमेरिका में। इक्यासी सर्वाधिक वर्षा का स्थान मासिनराम मेघालय भारत में। बयासी सबसे बड़ा घंटाघर the Great Bell of Moscow रूस में। तिरासी सबसे बड़ा बंदरगाह न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका। चौरासी सबसे बड़ा हवाई अड्डा खालिद हवाई अड्डा रियाद सऊदी अरब।
पिचासी सबसे बड़ी गुंबज ल्यूसियाना सुपरडोम संयुक्त राज्य अमेरिका। छियासी सबसे विशाल मंदिर एंकोर वाट का मंदिर कैम्बोडिया। सत्यासी सबसे बड़ी मूर्ति स्टैच्यू ऑफ़ लिबर्टी संयुक्त राज्य अमेरिका। अठासी सबसे बड़ा संग्रहालय ब्रिटिश संग्रहालय लंदन। नवासी सबसे बड़ा पुस्तकालय कांग्रेस पुस्तकालय लंदन। नब्बे सबसे बड़ा चिड़ियाघर क्रूगर नेशनल पार्क दक्षिण अफ्रीका। मियाजाकी जापान। चौरानवे सबसे बड़ा राजप्रासाद इंपीरियल पैलेस बीजिंग चीन में। पचानवे सबसे बड़ी कार्यालयी इमारत पेंटा। छियानवे सबसे लंबा वृक्ष फाउंडर का वृक्ष कैलिफ़ोर्निया में। सत्तानवे अठानवे सबसे विशालकाय पशु ब्लू व्हेल। निन्यानवे सबसे बड़ा पक्षी ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग। एक सौ सबसे छोटी पक्षी हमिंग बर्ड एक सौ एक सर्वाधिक बुद्धिमान पशु चिंपैंजी। छह प्रमुख देशों के राष्ट्रीय स्मारक। पहला स्मारक झुकी हुई मीनार पीसा, इटाली में। दूसरा स्मारक पार्थेनॉन स्थान एथेंस, यूनान में। स्मारक तीन ग्रेट वॉल उत्तर चीन में। चार पिरामिड गीजा मिस्र में। पाँच पवन चक्की किंडर डिस्क डेनमार्क में। छह ताजमहल आगरा भारत। सात क्रेमलिन मॉस्को रूस। आठ इंपीरियल पैलेस टोक्यो जापान। नौ ओपेरा हाउस सिडनी ऑस्ट्रेलिया। दस ईफिल टावर पेरिस फ्रांस। ग्यारह Statue of Liberty New York USA United States of America. सात प्रमुख देशों के राष्ट्रीय चिन्ह। पहला देश भारत, राष्ट्रीय चिन्ह देश पाकिस्तान, इसका राष्ट्रीय चिन्ह है चमेली का फूल। तीन बांग्लादेश वाटर लिली। चार नेदरलैंड्स राष्ट्रीय चिन्ह शेर। पाँच ब्रिटेन गुलाब का फूल। छह अमेरिका राष्ट्रीय चिन्ह गोल्डन रॉड। सात इटाली सफ़ेद लिली। आठ ऑस्ट्रेलिया राष्ट्रीय चिन्ह कंगारू। नौ न्यूजीलैंड चिन्ह किवी। दस तुर्की चिन्ह चाँद तारा। ग्यारह नॉर्वे चिन्ह शेर। बारह फ्रांस चिन्ह लिली। तेरह ईरान गुलाब का फूल। चौदह स्पेन चिन्ह ईगल। पंद्रह जापान चिन्ह गुलदाउदी। सोलह कनाडा चिन्ह मैपल लीफ। पाँच अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ।
पहली सीमा मैकमहोन रेखा भारत एवं चीन, दूसरी से रेखा हिंडनबर्ग रेखा जर्मन एवं पोलैंड, तीसरी अंतर्राष्ट्रीय सीमा मैगिनॉट रेखा जर्मनी एवं फ्रांस के बीच में, चार मैनरहीन रेखा रूस एवं फिनलैंड के बीच में, पाँच रेडक्लिफ रेखा भारत एवं पाकिस्तान के बीच में, छह अड़तीसवीं समानांतर रेखा उत्तर एवं दक्षिण कोरिया के बीच में, सात उनचासवीं समानांतर रेखा USA United States of America एवं कनाडा के बीच में, आठ ड्यूरंड रेखा पाकिस्तान एवं अफ़गानिस्तान के बीच में, नौ मानचित्र की रेखाएँ। एक समलवण रेखा आइसोहेलीन मानचित्र पर खींची गई वह रेखा जो महासागर के उन स्थानों को मिलाती है जहाँ पर समान लवणता पाई जाती है। दूसरी रेखा समदाब रेखाएँ आइसोबार्स, समान वायु दबाव वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखाएँ समदाब रेखाएँ कहलाती हैं। तीन सम गहरी रेखाएँ आइसोबाथ्स, समान गहराई के समुद्र स्थलों को जोड़ने वाली रेखाएँ सम गहरी रेखाएँ कहलाती हैं। चार समुच्च रेखाएँ आइसोहाइपर्स या कंटूर लाइंस, समान ऊंचाई वाले बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाएँ या समुच्च रेखाएँ कहलाती हैं। पाँच समवर्षा दर्शक रेखा आइसोहाइटीज, समान वर्षा वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखा को समवर्षा दर्शक रेखा कहते हैं। छह सम समान रेखा आइसोप्लिथ, वह रेखा जो मानचित्र की उन रेखाओं को मिलाती है जहाँ किसी निश्चित तत्व का मान बराबर होता है। सात समधूप रेखा आइसोहेल, यह रेखा जो धूप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाते हुए खींची जाती है। आठ समताप रेखा आइसोथर्म, मानचित्र पर समान तापमान के स्थानों को मिलाते हुए खींची गई रेखाएँ समताप रेखाएँ कहलाती हैं। दस प्रमुख देशों के राष्ट्रीय पशु। पहला देश ऑस्ट्रेलिया, पशु कंगारू। दूसरा देश कनाडा, पशु गंजा ईगल। तीन जापान, पशु आइबिस। चौथा देश न्यूजीलैंड, पशु किवी। पाँच यूनाइटेड किंगडम, पशु रॉबिन रेडब्रेस्ट। छह भारत, पशु बाघ। ग्यारह प्रमुख देशों की समाचार एजेंसियाँ। पहला देश United States of America USA, agency Associated Press AP. दूसरा देश रूस, एजेंसी तास। तीस तीन इटली, एजेंसी आंसा। चार फ्रांस, एजेंसी एएफपी। पाँच भारत, एजेंसी समाचार भारती। छह जापान, समाचार एजेंसी क्योदो। सात ईरान, समाचार एजेंसी इरना। आठ फिलिस्तीन, समाचार एजेंसी वाफा। नौ रूस, समाचार एजेंसी नोवोस्ती। दस मिस्र, समाचार एजेंसी मेना। ग्यारह भारत, समाचार agency UNI United News of India.
बारह ब्रिटेन, न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स। तेरह मलेशिया, समाचार एजेंसी बरनामा। चौदह इजराइल, समाचार एजेंसी इतीस इतीम सॉरी। पंद्रह भारत, समाचार agency Press Trust of India PTI. सोलह चीन, समाचार एजेंसी सिन्हुआ। सत्रह इंडोनेशिया, समाचार एजेंसी अंतारा। अठारह जर्मनी, समाचार एजेंसी डीपीए। उन्नीस ऑस्ट्रेलिया, समाचार एजेंसी एएपी। बीस पाकिस्तान, समाचार एजेंसी यूपीपी। इक्कीस भारत, समाचार एजेंसी यूनिवार्ता। इक्कीस United States of America USA, समाचार agency United Press International UP. बारह प्रमुख चिन्ह तथा प्रतीक। एक कलम, संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक। दूसरा चिन्ह कमल का फूल, संस्कृति एवं सभ्यता का प्रतीक। तीन रेड क्रॉस, डॉक्टरी सहायता एवं अस्पताल का प्रतीक। चार लाल झंडा, क्रांति या खतरे का सूचक। पाँच काला झंडा, विरोध का प्रतीक। छह पीला झंडा, संक्रामक रोगग्रस्त लोगों को ले जाने वाले वाहन पर लगा झंडा। सात उल्टा झंडा, संकट का प्रतीक। आठ झुका झंडा, राष्ट्रीय शोक का प्रतीक। और सफ़ेद झंडा, संधि या समर्पण का प्रतीक। दस लाल त्रिकोण, परिवार नियोजन का प्रतीक। ग्यारह कबूतर पक्षी, शांति का प्रतीक। बारह लाल प्रकाश, खतरा या यातायात रोकने का प्रतीक। तेरह हरा प्रकाश, यातायात को जाने का संकेत। चौदह आँखों पर बंधी पट्टी और हाथ में तराजू लिए स्त्री, न्याय का प्रतीक। पंद्रह बांह पर काली पट्टी, शोक, विरोध और दुख का प्रतीक। सोलह एक दूसरे को काटती दो हड्डियाँ और ऊपर खोपड़ी, बिजली का खतरा। सत्रह चक्र, प्रगति का प्रतीक। अठारह ओलिव की शाखा, शांति का प्रतीक। तेरह विभिन्न देशों के राजनीतिक दल। पहला देश संयुक्त राज्य अमेरिका, प्रमुख राजनीतिक दल है रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी। दूसरा देश इराक, प्रमुख राजनीतिक दल बाथ पार्टी। तीन इजरायल, राजनीतिक दल Labour Party, Likud Party, Hadash Party, Shas Party. चार फ्रांस, प्रमुख राजनीतिक दल Socialist Party, National Front Union for French Democracy. पाँच ऑस्ट्रेलिया, प्रमुख पार्टियाँ लिबरल पार्टी और लेबर पार्टी। छह बांग्लादेश, प्रमुख पार्टियाँ Bangladesh National Party, Awami League और जातीय पार्टी। सात नेपाल, प्रमुख दल Nepali Communist Party, Nepali Congress Party. आठ चीन, प्रमुख राजनीतिक दल चीनी कम्युनिस्ट पार्टी। नौ श्रीलंका, प्रमुख राजनीतिक दल यूनाइटेड नेशनल पार्टी और फ्रीडम पार्टी। दस दक्षिण अफ्रीका, प्रमुख राजनीतिक दल अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस और National Party, Inkatha Freedom Party. ग्यारह यूनाइटेड किंगडम, प्रमुख राजनीतिक दल कंजर्वेटिव पार्टी, लेबर पार्टी और लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी।
बारह रूस, प्रमुख राजनीतिक दल Liberal Democratic Party, Russia's Choice और कम्युनिस्ट पार्टी। तेरह भारत, प्रमुख राजनीतिक दल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी। चौदह पाकिस्तान, प्रमुख राजनीतिक दल मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी। चौदह प्रमुख देशों के सरकारी दस्तावेज़। पहला दस्तावेज़ ग्रीन बुक, इटाली और ईरान की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। दूसरा दस्तावेज़ व्हाइट बुक, पुर्तगाल, चीन व जर्मनी के सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। तीन ब्लू बुक, ब्रिटिश सरकार का सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। चार yellow book yellow book, French सरकार की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। पाँच ऑरेंज बुक, नीदरलैंड सरकार की रिपोर्ट या प्रकाशन। छह व्हाइट पेपर, ब्रिटेन और भारत सरकार की किसी विशेष विषय पर रिपोर्ट। सात ग्रे बुक, बेल्जियम व जापान की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। आठ जॉइंट पेपर, दो या दो से अधिक सरकारों की संयुक्त रिपोर्ट या प्रकाशन। पंद्रह विश्व के प्रमुख समाचार पत्र एवं प्रकाशन स्थल। पहला समाचार पत्र द टाइम्स, प्रकाशन स्थल लंदन। दूसरा समाचार पत्र डेली मिरर, प्रकाशन स्थल लंदन। तीन ली फिगारो, पेरिस। चार समाचार पत्र इज्वेस्तिया, प्रकाशन स्थल मॉस्को। पाँच डॉन, कराची। छह द आइलैंड, प्रकाशन स्थल कोलंबो। सात ईस्टर्न सन, सिंगापुर। आठ अल अहराम, प्रकाशन स्थल काहिरा। नौ मर्डेका, जकार्ता। दस वॉशिंगटन पोस्ट, प्रकाशन स्थल वॉशिंगटन। ग्यारह न्यूयॉर्क टाइम्स, प्रकाशन स्थल न्यूयॉर्क। बारह स्टार, प्रकाशन स्थल जॉन्सबर्ग। तेरह the Times of India, Bharat. चौदह समाचार पत्र गार्जियन, प्रकाशन स्थल लंदन। पंद्रह डेली मेल, लंदन। सोलह लामांद, प्रकाशन स्थल पेरिस। सत्रह प्रावदा, प्रकाशन स्थल मॉस्को। अठारह बांग्लादेश ऑब्जर्वर, प्रकाशन स्थल ढाका। उन्नीस खलीज टाइम्स, प्रकाशन स्थल दुबई। बीस मैनेची सिम्बुन, प्रकाशन स्थल टोक्यो। इक्कीस पीपल्स डेली, प्रकाशन स्थल बीजिंग। बाईस ला रिपब्लिका, प्रकाशन स्थल रोम। तेईस डेली न्यूज़, प्रकाशन स्थल न्यूयॉर्क। चौबीस फाइनेंशियल टाइम्स, प्रकाशन स्थल लंदन। पच्चीस इंडिपेंडेंट, प्रकाशन स्थल लंदन। छब्बीस द हिंदू, प्रकाशन स्थल चेन्नई, भारत। सत्ताईस द हिंदुस्तान टाइम्स, प्रकाशन स्थल नई दिल्ली। सोलह विश्व की प्रमुख गुप्तचर संस्थाएँ। गुप्तचर संस्था पहली सेंट्रल एक्सटर्नल लियाज़न डिपार्टमेंट, ये चीन की है। दूसरी गुप्तचर संस्था Australian Security and Intelligence Organisation, Australia की है। तीन केजीबी, और जी आर यू ये रूस की गुप्तचर संस्थाएँ हैं। चार ब्यूरो ऑफ़ स्टेट सिक्योरिटी दक्षिण अफ्रीका की है। पाँच एम आई यानी मिलिट्री इंटेलिजेंस, पाँच एवं छः special branch joint intelligence organisation United Kingdom की है। छः इंटर सर्विसेज़ इंटेलिजेंस आईएसआई ये पाकिस्तान की गुप्तचर संस्था है। सात research and analysis wing R A W raw intelligence bureau I B central bureau of investigation CBI ये भारत की संस्थाएँ हैं। आठ सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी सीआईए और federal bureau of investigation FBI ये United States of America USA की गुप्तचर संस्थाएँ हैं। नौ मोसाद, ये इसराइल की गुप्तचर संस्था है। दस मुखबरात, मिस्र की गुप्तचर संस्था है। ग्यारह नाइचो, ये जापान की गुप्तचर संस्था है। बारह सावाक, ईरान की गुप्तचर संस्था है। तेरह अल मुखबरात, इराक की गुप्तचर संस्था। सत्रह विभिन्न देशों की संसदें। पहला देश भारत, संसद को कहते हैं संसद। दूसरा देश मिस्र, संसद को कहते हैं पीपुल्स असेंबली। तीन पाकिस्तान नेशनल असेंबली। चार ब्रिटेन पार्लियामेंट। पाँच जर्मनी बुंडेस्टैग। छह United States of America USA संसद को कहते हैं वहाँ कांग्रेस। सात बांग्लादेश जातीय संसद। आठ ताइवान युआन। नौ इजराइल संसद को वहाँ नेसेट कहते हैं। दस जापान डाइट। ग्यारह मालदीव संसद को वहाँ मजलिस कहते हैं। बारह ऑस्ट्रेलिया पार्लियामेंट। देश स्पेन संसद को कहते हैं कॉर्टेस। चौदह नेपाल संसद का नाम है राष्ट्रीय पंचायत। पंद्रह रूस ड्यूमा। सोलह चीन संसद का नाम नेशनल पीपल्स कांग्रेस। सत्रह फ्रांस संसद का नाम नेशनल असेंबली। अठारह ईरान संसद का नाम मजलिस। उन्नीस भूटान संसद का नाम सोंगडू। बीस मलेशिया संसद का नाम दीवान निगारा। इक्कीस अफ़गानिस्तान संसद का नाम शोरा। बाईस स्विट्जरलैंड संसद को कहते हैं वहाँ फेडरल असेंबली। तेईस टर्की संसद का नाम ग्रैंड नेशनल असेंबली। चौबीस कनाडा संसद को वहाँ पार्लियामेंट कहते हैं। अठारह संयुक्त राष्ट्र संघ। संयुक्त राष्ट्र अथवा यूनाइटेड नेशंस का नाम अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट द्वारा प्रदान किया गया। संयुक्त राष्ट्र की रूपरेखा का निर्माण करने के लिए बड़े राष्ट्रों के प्रतिनिधियों का सम्मेलन 21 अगस्त 1944 ईस्वी को वॉशिंगटन के डम्बार्टन ऑक्स भवन में आयोजित किया गया, जो 7 अक्टूबर 1944 ईस्वी तक चला।
तत्कालीन सोवियत रूस के क्रीमिया प्रदेश के याल्टा नगर में 4 फरवरी उन्नीस सौ चवालीस ईस्वी को ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल, सोवियत राष्ट्रपति स्टालिन तथा अमरीकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट का एक शिखर सम्मेलन हुआ, जिसमें सुरक्षा परिषद में मतदान प्रणाली पर निर्णय लिया गया। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को हुई। संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्य देशों की संख्या इक्यावन थी। 26 जून 1945 ईस्वी को अधिकार पत्र पर तो केवल 50 राष्ट्रों के प्रतिनिधियों ने हस्ताक्षर किए थे। बाद में इस पर हस्ताक्षर कर पोलैंड इक्यावनवा संस्थापक सदस्य देश बना था। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों की संख्या एक सौ इक्यानवे है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। इसका भवन 17 एकड़ ज़मीन पर उनतालीस मंजिल का है, जो मैनहट्टन द्वीप में बना है। यह 17 एकड़ भूमि जॉन डी रॉकफेलर ने दान भी दी थी। इसमें इसका सचिवालय है। संघ का मुख्य कार्यालय सन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में बनकर तैयार हुआ। यहाँ इसकी महासभा की प्रथम बैठक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में आयोजित की गई। संयुक्त राष्ट्र संघ का ध्वज, संयुक्त राष्ट्र संघ के ध्वज की पृष्ठभूमि हल्की नीली है और उस पर श्वेत रंग से राष्ट्र संघ का प्रतीक बना है। यह प्रतीक है दो जैतून की वक्राकार शाखाएँ जो ऊपर से खुली हैं और उनके बीच विश्व का मानचित्र बना है। संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषाएँ, कार्य करने वाली भाषाएँ दो हैं, अंग्रेज़ी और फ्रेंच। अन्य भाषाएँ जिन्हें राष्ट्र संघ की मान्यता प्राप्त है, ये हैं चीनी, रूसी, अरबी तथा स्पेनिश। संयुक्त राष्ट्र संघ का बजट, संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अनुच्छेद 17 के अनुसार बजट पर विचार करने एवं उसे अनुमोदित करने की जिम्मेवारी महासभा की है। इसका नियमित बजट महासभा द्वारा हर दूसरे वर्ष अनुमोदित किया जाता है। बजट महासचिव द्वारा पेश किया जाता है। वर्तमान में संयुक्त राज्य अमेरिका संयुक्त राष्ट्र के व्यय का 25 प्रतिशत, जापान 20 प्रतिशत, जर्मनी 9.85 प्रतिशत, फ्रांस 6.54 प्रतिशत, इटाली पाँच दशमलव चार तीन प्रतिशत, यूनाइटेड किंगडम यूके पाँच दशमलव शून्य नौ दो प्रतिशत, कनाडा दो दशमलव शून्य सात तीन प्रतिशत, रूसी संघ एक दशमलव शून्य सात सात प्रतिशत तथा भारत शून्य दशमलव दो नौ नौ प्रतिशत का योगदान करता है। संयुक्त राष्ट्र के अंग, इसके निम्न छह अंग हैं। पहला अंग महासभा जनरल असेंबली, दूसरा अंग सुरक्षा परिषद सिक्योरिटी काउंसिल, तीन आर्थिक एवं सामाजिक परिषद इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, चार प्रन्यास परिषद ट्रस्टीशिप काउंसिल, पाँच अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ़ जस्टिस, छह सचिवालय सेक्रेटेरिएट। नोट 445। नोट नेदरलैंड्स में हेग स्थित अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अतिरिक्त सभी अंग संयुक्त राष्ट्र के न्यूयॉर्क स्थित मुख्यालय में हैं।
एक महासभा, इसमें सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं, इसलिए इसे विश्व की लघु संसद भी कहा गया है। प्रत्येक देश इसमें पाँच प्रतिनिधि भेज सकता है, परंतु उसका वोट सिर्फ़ एक ही होता है। महत्वपूर्ण प्रश्नों जैसे शांति एवं सुरक्षा से जुड़े मुद्दे, नए सदस्यों को प्रवेश और बजट निर्णय के लिए दो तिहाई बहुमत की ज़रूरत होती है। महासभा का नियमित सत्र हर साल सितंबर माह के तीसरे मंगलवार को शुरू होकर दिसंबर के मध्य तक चलता है। प्रत्येक नियमित सत्र की शुरुआत पर महासभा एक नए अध्यक्ष, इक्कीस उपाध्यक्ष और महासभा की सात मुख्य समितियों के अध्यक्षों का चुनाव करती है। नियमित सत्र के अलावा महासभा की सुरक्षा परिषद के आग्रह पर विशेष सत्र आयोजित किए जा सकते हैं। सुरक्षा परिषद की संस्तुति पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश, नए देशों की सदस्यता, महासचिव की नियुक्ति, राष्ट्र संघ का बजट पारित करना आदि महासभा के कार्य हैं। दो, सुरक्षा परिषद। यह संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य अंग है और एक प्रकार से कार्यपालिका है। संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना सुरक्षा परिषद की मुख्य जिम्मेवारी है। इसी कारणवश एक मुहावरे के रूप में इसे दुनिया का पुलिसमैन भी कहा गया है। इसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, जिनमें पाँच स्थायी सदस्य और दस अस्थायी सदस्य हैं। पाँच स्थायी सदस्य ये हैं, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन। अस्थायी सदस्यों का निर्वाचन महासभा अपने दो तिहाई बहुमत से दो वर्षों के लिए करती है। सुरक्षा परिषद के प्रत्येक सदस्य का एक वोट होता है। प्रक्रिया संबंधी मामलों में निर्णय के लिए पंद्रह में से नौ सदस्यों द्वारा सकारात्मक मतदान आवश्यक होता है, जिसमें पाँचों स्थायी सदस्य देशों का सकारात्मक मत आवश्यक होता है। पाँचों स्थायी सदस्य देशों की सहमति को महान शक्तियों की आम सहमति और वीटो निषेधाधिकार शक्ति के रूप में जाना जाता है। यदि कोई स्थायी सदस्य किसी निर्णय से सहमत नहीं है तो वह नकारात्मक मतदान करके अपने वीटो के अधिकार का उपयोग कर सकता है। इस दशा में पंद्रह में चौदह सदस्य देशों के समर्थन के बावजूद प्रस्ताव स्वीकृत नहीं होता है। यदि कोई स्थायी सदस्य किसी निर्णय का समर्थन नहीं करता और उस निर्णय को रोकना भी नहीं चाहता है तो मतदान की प्रक्रिया के दौरान अनुपस्थित रह सकता है। सोवियत संघ ने वीटो का उपयोग सबसे अधिक बार किया है। अमेरिका ने वीटो का उपयोग सर्वप्रथम मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में रोडेशिया के प्रश्न पर किया था। चीन ने सर्वप्रथम वीटो का प्रयोग अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में बांग्लादेश के विश्व संस्था में प्रवेश के प्रश्न पर किया। तीन, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। वर्तमान में आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की सदस्य संख्या चौवन है। प्रारंभ में सदस्य संख्या अठारह थी। उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में संशोधन के बाद सदस्यों की संख्या सत्ताईस कर दी गई। फिर 24 सितंबर उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी के संशोधन के बाद इसकी सदस्य संख्या चौवन कर दी गई। इसके सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। ये एक स्थायी संस्था है, परंतु इसके एक तिहाई सदस्य प्रतिवर्ष पदमुक्त होते हैं, परंतु अवकाश ग्रहण करने वाला सदस्य पुनः निर्वाचित हो सकता है।
परिषद में प्रत्येक सदस्य राज्य का एक ही प्रतिनिधि होता है। इसमें निर्णय साधारण बहुमत से होता है। आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की बैठकें वर्ष में दो बार होती हैं, अप्रैल में न्यूयॉर्क में तथा जुलाई में जेनेवा में। परिषद अपना कार्य विभिन्न प्रकार के आयोगों, स्थायी समितियों तथा विशेष संस्थाओं के माध्यम से पूरा करती है। कुछ आयोग के नाम अगले पृष्ठ पर दिए गए हैं। पहला आयोग आर्थिक और रोज़गार आयोग, दूसरा आयोग जनसंख्या और यातायात आयोग, तीन मानवीय अधिकार आयोग, चार संयुक्त राष्ट्र बाल संकट कोष, United Nations International Child's Children's Emergency Fund UNICEF UNICEF, चार प्रन्यास परिषद। संयुक्त राष्ट्र संघ ने राष्ट्र संघ की मैंडेट व्यवस्था के स्थान पर न्यास पद्धति को ग्रहण किया और उसके संचालन के लिए न्यास समिति का निर्माण किया। न्यास पद्धति का मूल सिद्धांत यह है कि इस समय कुछ पिछड़े हुए अल्प विकसित और आदिम दशा वाले प्रदेशों के निवासी इस योग्य नहीं है कि वे अपने देश का शासन स्वयं कर सकें। इन्हें दूसरे विकसित देश की सहायता अपेक्षित है। विकसित देशों का यह दायित्व है कि वे उनके विकास में पूरी सहायता दें और जब तक ये अपना शासन करने में समर्थ नहीं हो जाते, तब तक इनके हितों की देखभाल न्यास या अमानत यानी ट्रस्ट समझते हुए करें। इनका अपने स्वार्थी के लिए, स्वार्थों के लिए शोषण न करें। जिन राष्ट्रों को न्यास का भार सौंपा गया है, ऐसे राज्य हैं ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, अमेरिका और ब्रिटेन। रूस, चीन एवं फ्रांस सुरक्षा परिषद के ऐसे स्थायी सदस्य देश हैं जिनके शासन में कोई न्यास क्षेत्र नहीं है। प्रन्यास परिषद में वर्तमान में बारह सदस्य हैं, जिनमें चार प्रबंधकर्ता देश, तीन सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य होने के कारण स्थायी सदस्य और पाँच निर्वाचित सदस्य हैं। नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में अमेरिका द्वारा प्रशासित प्रशांत द्वीप पलाऊ के स्वतंत्र होने के साथ ही प्रन्यास परिषद के कार्य लगभग समाप्त हो गए हैं। पाँच अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना हैग, नीदरलैंड्स में तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के संविधि में पाँच अध्याय तथा सत्तर अनुच्छेद हैं। इसमें न्यायाधीशों की संख्या पंद्रह रखी गई है। इनकी नियुक्ति नौ वर्षों के लिए होती है। प्रत्येक तीन वर्ष बाद पाँच न्यायाधीश अवकाश ग्रहण करते हैं। कोई भी दो न्यायाधीश एक ही देश के नहीं हो सकते हैं। न्यायाधीश अपने में से ही एक अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष को तीन वर्ष के लिए चुनते हैं। न्यायालय का कोरम यानी कार्यवाही संचालन के लिए न्यायाधीशों की न्यूनतम संख्या नौ है। न्यायालय की सरकारी भाषाएँ फ्रेंच तथा अंग्रेज़ी हैं। इस न्यायालय में भारत के डॉक्टर नगेंद्र सिंह अध्यक्ष के रूप में तथा आर एस पाठक न्यायाधीश के रूप में कार्य कर चुके हैं। छह सचिवालय। सचिवालय संयुक्त राष्ट्र संघ के दिन प्रतिदिन के कामों को निपटाता है। सचिवालय का प्रमुख महासचिव होता है, जिसे महासभा द्वारा सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर पाँच वर्ष की अवधि के लिए नियुक्त किया जाता है। महासचिव को दोबारा भी नियुक्त किया जा सकता है। घोषणा पत्र के अनुसार महासचिव संगठन का मुख्य प्रशासनिक अधिकारी होता है। एक जनवरी 2007 से दक्षिण कोरिया के विदेश मंत्री वॉन की मून संयुक्त राष्ट्र संघ के नए महासचिव हैं। संयुक्त राष्ट्र महासचिव पहले महासचिव थे त्रिग्वेली नॉर्वे के, जिनका कार्यकाल था फरवरी 1946 से नवंबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी तक। नवंबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में स्वयं पद से इस्तीफा दे दिया उन्होंने। दूसरे महासचिव थे डॉग हैमरशोल्ड स्वीडन के। अप्रैल उन्नीस सौ तिरपन से सितंबर उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी तक उनका कार्यकाल रहा। सितंबर उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में अफ्रीका में हवाई दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई। तीन ऊ था म्यांमार के। नवंबर 1961 से दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी तक उनका कार्यकाल रहा। नवंबर 1961 ईस्वी में कार्यवाहक महासचिव बनाए गए। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में महासचिव बनाए गए। चार कुर्ट वाल्डाइम ऑस्ट्रिया के। जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर से दिसंबर उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी तक उनका कार्यकाल रहा। इन्होंने दो कार्यकाल पूरे किए। पाँच जेवियर पेरेज दा कुइयार पेरू के। जनवरी उन्नीस सौ बयासी से दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। इन्होंने भी दो कार्यकाल पूरे किए। छह बुतरस बुतरस गाली ये मिस्र के थे। जनवरी उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी तक उनका कार्यकाल रहा। एक कार्यकाल ही रहा इनका। सात कोफी अन्नान ये घाना के थे। जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी से 2006 ईस्वी तक इन्होंने दो कार्यकाल पूरे किए। आठ वॉन की मून दक्षिण कोरिया के, ये जनवरी 2007 से पदासीन हैं। नोट, संयुक्त राष्ट्र स्टाफ कॉलेज अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ के प्रशिक्षण केंद्र के कैंपस के साथ तुरिन, इटाली में स्थापित किया गया है। संयुक्त राष्ट्र विशिष्ट अभिकरण एवं अन्य संगठन संगठन अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, इसकी स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को हुई। इसका मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रिया में है। इसकी भूमिका है परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग को प्रोत्साहन देना। संगठन अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ, इसकी स्थापना 11 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुई। मुख्यालय जेनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका श्रमिकों की स्थिति में सुधार एवं उनके जीवन स्तर को उन्नत करना। उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में संगठन को उसकी पचासवीं वर्षगांठ पर नोबेल शांति पुरस्कार मिला। विश्व स्वास्थ्य संगठन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO, स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी, मुख्यालय जेनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका विश्व के समस्त लोगों के स्वास्थ्य की उच्चतम संभव दशा को प्राप्त करना।
संगठन संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन, फ़ूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना 16 अप्रैल 1945 ईस्वी, मुख्यालय रोम, इटली। भूमिका विश्व भर में कृषि एवं पोषण स्तर में सुधार लाकर जीवन स्तर को बढ़ाना। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ, स्थापना 27 दिसंबर 1945 ईस्वी, मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी, संयुक्त राज्य अमेरिका। सदस्य देशों को विदेशी विनिमय में सुविधा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं भुगतान को प्रोत्साहन तथा सदस्य देशों की आर्थिक उन्नति में मदद के लिए अंतर्राष्ट्रीय तंत्र की मजबूती। संगठन UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization UNESCO स्थापना 4 नवंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी, मुख्यालय पेरिस, फ्रांस। विश्व भर में शांति के लिए शिक्षा, विज्ञान तथा संस्कृति के क्षेत्र में सक्रिय योगदान कर राष्ट्रों के मध्य निकटता की भावना का निर्माण करना इसकी भूमिका है। संगठन सार्वभौम डाक संघ यूपीओ यूपीयू सॉरी। स्थापना 9 अक्टूबर अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी को सामान्य डाक अभिसमय पर हस्ताक्षर 1948 ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र अभिकरण बना। मुख्यालय बर्न, स्विट्जरलैंड। भूमिका लोगों के बीच संचार बढ़ाने के उद्देश्य से विश्व भर में डाक सेवाओं के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग करना। विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक, स्थापना 1945 ईस्वी, मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी, संयुक्त राज्य अमेरिका। उत्पादन एवं विकास प्रयोजनों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पूंजी के विनिमय को प्रोत्साहन इसकी भूमिका रहती है। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशंस यूनियन, स्थापना अठारह सौ पैंसठ ईस्वी, मुख्यालय जेनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका दूरसंचार के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना सात दिसंबर उन्नीस सौ चवालीस ईस्वी को हुई। मुख्यालय मॉन्ट्रियल, कनाडा। भूमिका अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन के मानदंड तथा नियम निश्चित करना तथा नागरिक उड्डयन की समस्याओं का अध्ययन तथा उनका निदान प्रस्तुत करना। विश्व मौसम विज्ञान संगठन, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी, मुख्यालय जेनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका मौसम विज्ञान के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में अभिवृद्धि, प्राकृतिक आपदाओं को कम करने में मौसम विज्ञान का प्रयोग तथा मौसम विज्ञान के क्षेत्र में शोध एवं प्रशिक्षण को प्रोत्साहन। अंतर्राष्ट्रीय सामुद्रिक व्यापार संगठन आईएमओ, 17 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी को इसकी स्थापना हुई। मुख्यालय लंदन, ब्रिटेन। भूमिका नौ परिवहन के क्षेत्र में सुरक्षा नियमों का निर्धारण तथा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में वृद्धि।
संगठन संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन, United Nations Industrial Development Organisation, स्थापना नवंबर उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी, मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया सॉरी। भूमिका विश्व भर में लोगों की समृद्धि, आर्थिक मजबूती तथा जीवन स्तर में सुधार के लिए औद्योगिक आधार तैयार करना। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी, मुख्यालय जेनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका बौद्धिक संपदा, औद्योगिक और कॉपीराइट के लिए सम्मान बढ़ाना, बौद्धिक संपदा को संरक्षण तथा उसके उपयोग में तेजी लाना। विश्व व्यापार संगठन, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन WTO, स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी, मुख्यालय जेनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रणाली के लिए संस्थागत तथा कानूनी आधार उपलब्ध कराना। संगठन अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष IFAD, स्थापना तेरह जून उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी, मुख्यालय रोम, इटाली। भूमिका विकासशील देशों में निम्न वर्गों को उन्नत खाद्य उत्पादन तथा पोषाहार के साधन जुटाने में मदद करना। विश्व पर्यटन संगठन, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना 1925 ईस्वी, मुख्यालय मैड्रिड, स्पेन। भूमिका पर्यटन के माध्यम से आर्थिक वृद्धि एवं रोजगार के अवसर पैदा करना, पर्यावरण संरक्षण तथा पर्यटन के विरासत स्थलों को प्रोत्साहित करना तथा पर्यटन के माध्यम से विश्व में लोगों को निकट लाना। रासायनिक हथियार निषेध संगठन OPCW, स्थापना उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी, मुख्यालय द हेग, नीदरलैंड्स। भूमिका रसायन विज्ञान के शांतिपूर्ण उपयोग को सुनिश्चित करना, रासायनिक हथियारों के विकास, निर्माण, भंडारण तथा प्रयोग को रोकना। संगठन व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन CTBT, स्थापना 19 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी, मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रिया। भूमिका CTBT व्यापक परमाणु प्रतिबंध संधि के प्रावधानों का भूमंडलीय स्तर पर प्रमाणीकरण। 19। विश्व के कुछ अन्य प्रमुख संगठन। पहला संगठन विश्व व्यापार संगठन, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी को की गई। इसका मुख्यालय जेनेवा में है। विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन WTO विभिन्न परिषदों और समितियों के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधों से जुड़े उन 28 समझौतों को लागू करता है जिन्हें उरुग्वे दौर की वार्ता में शामिल किया गया है और उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में मोरक्को में मर्राकेश में पारित किया गया था। नवंबर 2001 ईस्वी के दोहा सम्मेलन में चीन को सदस्य बनाया गया। विश्व व्यापार संगठन का प्रथम मंत्री स्तरीय सम्मेलन सिंगापुर में दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में हुआ।
वर्तमान में इसके महानिदेशक पास्कल लामी हैं, जो फ्रांस के हैं। वर्तमान में एक सौ उनचास देश इसके सदस्य हैं। दो यूरोपीय संघ ईयू एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को यूरोप के इनर सिक्स कहे जाने वाले छह देशों France, Germany, Italy, Belgium, Netherland और लग्जमबर्ग द्वारा रोम की संधि के माध्यम से यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना की गई। इसी संगठन को बाद में यूरोपीय संघ नाम दिया गया। नौ दस दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को नीदरलैंड के मैस्ट्रिच नगर में बारह यूरोपीय देशों ने एक संधि यानी मैस्ट्रिच संधि पर हस्ताक्षर कर यूरोपीय संघ को वास्तविक स्वरूप प्रदान किया। यूरोपीय संघ में 25 सदस्य देश हैं, वे हैं Austria, Belgium, Denmark, Finland, France, Germany, यूनान, आयरिश गणराज्य, Italy, Luxembourg, Netherland, Portugal, Spain, Sweden, United Kingdom, Poland, Hungary, Slovenia, Slovakia, Lithuania, check गणराज्य, एस्टोनिया, साइप्रस, माल्टा एवं लैटविया। एक जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी को स्वतंत्र यूरोपीय मुद्रा संस्थान की स्थापना की गई। संयुक्त यूरोपीय मुद्रा यूरोप के चलन तथा संचालन पर नियंत्रण रखने के लिए जून उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में फ्रैंकफर्ट, जर्मनी में यूरोपीय सेंट्रल बैंक की स्थापना की गई। एक जनवरी उन्नीस सौ, सॉरी, एक जनवरी 2002 से यूरो का चलन प्रारंभ हुआ तथा यूरो 12 यूरो क्षेत्रों की मुद्रा हो गई है। केवल ब्रिटेन, स्वीडन एवं डेनमार्क मुद्रा संघ के सदस्य नहीं बने हैं। नोट, यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय जेनेवा है। यूरोपीय संघ के संगठन ये हैं। संगठन पहला यूरोपियन कमीशन, मुख्यालय ब्रुसेल्स। दूसरा संगठन यूरोपियन पार्लियामेंट, मुख्यालय ब्रुसेल्स। तीन the Court of Justice of the European Communities, मुख्यालय लग्जमबर्ग। चार the European Court of Auditors, मुख्यालय लग्जमबर्ग। तीन यूरोपीय अंतरिक्ष agency, European Space Agency ESA। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ईएसए की स्थापना 1975 ईस्वी में की गई थी। यूरोपियन स्पेस रिसर्च संगठन तथा यूरोपियन लॉन्चर विकास संगठन ईएलडीओ के स्थान पर यूरोप के पंद्रह देश इसके सदस्य हैं। इसके कुछ सह परियोजनाओं में कनाडा भी भाग लेता है। इसका मुख्यालय पेरिस, फ्रांस में है। चार NAFTA N A F T A NAFTA उत्तरी अमेरिका मुक्त व्यापार समझौता, North America Free Trade Agreement. उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के तीन देशों संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और मेक्सिको का क्षेत्रीय संगठन है। नेफ्टा के तहत संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और मेक्सिको 2015 ईस्वी तक अपने यहाँ व्यापार पर लगे सारे प्रतिबंधों को हटाकर मुक्त व्यापार क्षेत्र बन जाएँगे। पाँच, NATO, the North Atlantic Treaty Organization NATO.
उत्तर अटलांटिक गठबंधन की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को हुई। वर्तमान समय में उत्तर अटलांटिक संधि संगठन में 26 सदस्य राज्य शामिल हैं। Belgium, Canada, check Republic, Denmark, France, Germany, यूनान, Hungary, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherlands, Norway, Portugal, Poland, Spain, Turkey, Britain, संयुक्त राज्य America, Latvia, Lithuania, Estonia, Slovakia, Slovenia, Bulgaria एवं रोमानिया। उन्नीस सौ उनचास में गठन के समय नाटो की सदस्य संख्या 12 थी। उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स से हटाकर मोन्स, बेल्जियम में स्थापित किया गया। छह एशियाई विकास bank, Asian development bank ADB, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में की गई। इसका मुख्यालय मनीला में है। इसके तीन प्रतिनिधि कार्यालय टोक्यो, फ्रैंकफर्ट तथा वॉशिंगटन डीसी में हैं। सात आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, Organisation for Economic Cooperation and Development OECD। उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में गठित यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन को उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। इसका मुख्यालय पेरिस, फ्रांस में है। <clears throat> इसके सदस्य देशों की संख्या उनतीस है। आठ ASEAN, Association of South East Asian Nations ASEAN। ASEAN का पूरा नाम दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र संघ, Association of South East Asian Nations ASEAN है। इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी को हुई। उस समय इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर तथा थाईलैंड ने इसका गठन किया था। वर्तमान समय में 2001-2 में इसके सदस्य देशों की संख्या 10 हो गई है। आसियान का केंद्रीय सचिवालय जकार्ता, इंडोनेशिया में है। 24 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी को भारत को आसियान का पूर्ण संवाद सहभागी बना लिया गया। रूस एवं चीन को भी पूर्ण संवाद सहभागी का स्तर प्रदान किया गया है। नौ दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ SAARC, the South Asian Association for Regional Cooperation SAARC, इसका मुख्यालय काठमांडू में है। सार्क की स्थापना सात आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी ईस्वी को की गई थी। इसके सदस्य देश हैं भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव्स एवं अफगानिस्तान। सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में ढाका, बांग्लादेश में हुआ था। दस जी एट ग्रुप एट, इसकी स्थापना 22 सितंबर उन्नीस सौ पचासी ईस्वी को न्यूयॉर्क में की गई थी। इसके सदस्य देश हैं Canada, America, Britain, France, Germany, Japan, Italy एवं रूस। 20 से 22 जून उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी के दौरान अमेरिका के शहर डेनवर में संपन्न जी सेवन के शिखर सम्मेलन में रूस को जी सेवन का सदस्य बनाया गया।
ग्यारह अरब लीग, इसकी स्थापना 22 मार्च 1945 ईस्वी को हुई। इसके सदस्य देशों की संख्या 22 है, जिनमें प्रमुख हैं मिस्र, Iraq, Jordan, Lebanon, Saudi Arab, Syria, Yemen आदि। अरब लीग का मुख्यालय काहिरा में है। बारह पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन, Organisation of Petroleum Exporting Countries OPEC OPEC की स्थापना 1960 ईस्वी में बगदाद में हुई। इसके संस्थापक सदस्य थे ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब तथा वेनेजुएला। वर्तमान समय में इसके सदस्य देशों की संख्या बारह है। ओपेक का मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रिया में है। तेरह रेड क्रॉस, इसकी स्थापना अठारह ईस्वी में जेनेवा में हुई। इसका मुख्यालय जेनेवा, स्विट्जरलैंड में है। इसे तीन बार यानी उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ चौवालीस तथा उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में नोबेल शांति पुरस्कार मिला है। इसका मुख्य उद्देश्य युद्ध या विपदा के समय में कठिनाइयों से राहत दिलाना है। चौदह राष्ट्रमंडल, कॉमनवेल्थ। राष्ट्रमंडल उन देशों का संगठन है जो कभी ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन थे। इसकी स्थापना 1926 ईस्वी में की गई थी। आधुनिक राष्ट्रमंडल का जन्म उस समय हुआ जब उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में एक गणराज्य होने के उपरांत ही भारत इसका सदस्य बनाया गया। वर्तमान में राष्ट्रमंडल के सदस्यों में तिरपन पूर्ण सदस्य एवं ब्रुनेई के रूप में एक सहराज्य शामिल है। राष्ट्रमंडल का सर्वाधिक प्रभावशाली अंग राष्ट्रमंडलीय शासनाध्यक्षों का सम्मेलन है। राष्ट्रमंडल का मुख्यालय लंदन में है। पंद्रह गुटनिरपेक्ष आंदोलन, Non Aligned Movement N A M NAM. गुटनिरपेक्ष देशों का पहला शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुआ। गुटनिरपेक्ष देशों की सदस्य संख्या वर्तमान में 116 है। सोलह स्वतंत्र राष्ट्रों का राष्ट्रकुल सी I S, इसकी स्थापना 21 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को सोवियत संघ से अलग हुए 12 में से 11 गणराज्यों ने मिलकर की। इसकी स्थापना कजाकिस्तान की राजधानी अल्मा अता में की गई। सोवियत संघ से अलग हुए 12 गणराज्यों में से केवल जॉर्जिया ही इसका सदस्य नहीं है। इसका मुख्यालय किरावा बेलारूस में है। 20 विश्व के प्रमुख संगठन और उनके मुख्यालय। संगठन पहला GATT G A T T Greenwich Agreement on Trade and Tariffs, मुख्यालय जेनेवा। दो एमनेस्टी इंटरनेशनल, मुख्यालय लंदन। तीन एशियाई विकास bank, Asian Development Bank ADB Manila. चार दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ, Association of South East Asian Nations A S E A N ASEAN, मुख्यालय जकार्ता। पाँच NATO N A T O North Atlantic Treaty Organization, मुख्यालय ब्रुसेल्स। छह अफ्रीकी एकता संगठन, Organisation of African Unity O A U, मुख्यालय आदिस अबाबा। सात रेड क्रॉस, मुख्यालय जेनेवा। आठ SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation मुख्यालय काठमांडू। नौ, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम United Nations Environmental Programme UNEP मुख्यालय नैरोबी। दस, इंटरपोल मुख्यालय पेरिस। ग्यारह, विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ मुख्यालय जेनेवा। बारह, अमेरिकी राज्यों का संगठन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अमेरिकन स्टेट्स मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी। तेरह, अरब लीग मुख्यालय ट्यूनिस। चौदह, परस्पर आर्थिक सहायता परिषद C O M E C O N COMECON मुख्यालय मॉस्को। पंद्रह, world council of churches W C C मुख्यालय जेनेवा। सोलह, यूरोपीय ऊर्जा आयोग यूरोपियन एनर्जी कमीशन मुख्यालय जेनेवा। सत्रह, अफ्रीका आर्थिक आयोग ई सी ए मुख्यालय अदीस अबाबा। अठारह, पश्चिमी एशिया आर्थिक आयोग ई सी डब्ल्यू ए मुख्यालय बगदाद। उन्नीस, संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायोग United Nations High Commission for Refugees UNHCR मुख्यालय जेनेवा। दस, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा agency International Atomic Energy Agency IAEA मुख्यालय वियना। इक्कीस, संयुक्त राष्ट्र औद्योगिकी विकास संगठन United Nations Industrial Development Organisation UNIDO UNIDO मुख्यालय वियना। बाईस, संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास सम्मेलन यूएनसीटीएडी मुख्यालय जेनेवा। तेईस, विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष world wild life fund WWF मुख्यालय ग्लैंड स्विट्जरलैंड। चौबीस, अंतर्राष्ट्रीय Olympic committee International Olympic Committee IOC मुख्यालय ल्यूसाने। पच्चीस, यूरोपियन कॉमन मार्केट ईसीएम मुख्यालय जेनेवा। छब्बीस, चोगम राष्ट्रमंडलीय राष्ट्राध्यक्ष सम्मेलन सीएचओजीएम मुख्यालय स्ट्रासबर्ग। सत्ताईस, पेट्रोलियम उत्पादक देशों का संगठन OPEC OPEC Organisation of Petroleum Exporting Countries मुख्यालय वियना। अट्ठाईस, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन <clears throat> ओईसीडी पेरिस। उनतीस, यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ ईसीटीए मुख्यालय जेनेवा। तीस, राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ मुख्यालय लंदन। इकतीस, यूरोपीय आर्थिक समुदाय यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी मुख्यालय ब्रसेल्स। बत्तीस, यूरोपीय संसद मुख्यालय लग्जमबर्ग। तैंतीस, European Space Research Organisation E S R O मुख्यालय पेरिस। चौंतीस यूरोपीय परमाणु ऊर्जा समुदाय E U R A T O N मुख्यालय ब्रसेल्स। पैंतीस एशिया और प्रशांत क्षेत्रों का आर्थिक और सामाजिक आयोग E S C A P SCAP मुख्यालय बैंकॉक। इक्कीस समकालीन संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय दशक 1990 से 1999 तृतीय निशस्त्रीकरण दशक उन्नीस सौ चौरानवे से 2004 विश्व के स्वदेशी लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक उन्नीस सौ पचानवे से 2004 ईस्वी मानवाधिकार शिक्षा के लिए संयुक्त राष्ट्र दशक उन्नीस सौ सत्तानवे से 2006 अध्याय नौ चल रहा है, पृष्ठ चार सौ चौवन। उन्नीस सौ सत्तानवे से 2006 ईस्वी निर्धनता उन्मूलन के लिए संयुक्त राष्ट्र दशक। 2001 से 2010 ईस्वी उपनिवेशवाद के उन्मूलन के लिए द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय दशक। सन 2001 से 2010 ईस्वी विश्व के बच्चों के लिए शांति एवं अहिंसा की संस्कृति के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक। 22 समकालीन संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन वर्ष सन उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी। शांति की संस्कृति के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2000 ईस्वी। कृतज्ञता का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष सन 2000 ईस्वी। अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक यानी वॉलंटियर्स वर्ष 2001 ईस्वी। मानसिक रोग उन्मूलन वर्ष वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ़ से WHO की ओर से सन 2001 ईस्वी। सभ्यताओं के बीच संवाद का संयुक्त राष्ट्र वर्ष 2001 ईस्वी। अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय वर्ष 2002 ईस्वी। अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण पर्यटन यानी इको टूरिज़्म वर्ष 2002 ईस्वी। अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ जल फ्रेश वाटर वर्ष 2003 ईस्वी। अंतर्राष्ट्रीय चावल वर्ष 2004 ईस्वी। अंतर्राष्ट्रीय सूक्ष्म साख का वर्ष 2005 ईस्वी। तेईस, संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय सप्ताह। 21 मार्च से प्रारंभ होता हर वर्ष लोगों की नस्लवाद एवं नस्ली भेदभाव के विरुद्ध संघर्ष में एकजुटता के लिए सप्ताह। 25 मई से प्रारंभ गैर स्वशासी प्रदेशों की जनता के साथ एकजुटता के लिए सप्ताह। प्रतिवर्ष 4 से 10 अक्टूबर विश्व अंतरिक्ष सप्ताह। चौबीस से 30 अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय निरस्त्रीकरण सप्ताह। 24 अंतर्राष्ट्रीय दिवस। जनवरी में पहला दिन लुई ब्रेल दिवस 5 जनवरी।
दूसरा अंतर्राष्ट्रीय दिवस थल सेना दिवस 15 जनवरी, राष्ट्रीय दिवस, सॉरी। तीन गणतंत्र दिवस 26 जनवरी, चार कुष्ठ निवारण दिवस 30 जनवरी, पाँच राष्ट्रीय युवा दिवस, ये स्वामी विवेकानंद का जन्मदिन है 12 जनवरी, छह विश्व हास्य दिवस 9 जनवरी, सात भारत पर्यटन दिवस 25 जनवरी, आठ शहीद दिवस 30 जनवरी, नौ सर्वोदय दिवस 30 जनवरी, दस अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क एवं उत्पाद दिवस 25 जनवरी। फरवरी के महत्वपूर्ण दिवस ये हैं। पहला दिन गुलाब दिवस 12 फरवरी, दूसरा दिवस 21 फरवरी, तीन विज्ञान दिवस 28 फरवरी, चार वैलेंटाइन दिवस 14 फरवरी, पाँच केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस 24 फरवरी। मार्च के महीने के महत्वपूर्ण राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस इस प्रकार हैं। पहला दिवस अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च, दूसरा दिवस आयुध निर्माण दिवस 18 मार्च, तीन विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च, चार विश्व मौसम विज्ञान दिवस 23 मार्च, पाँच विश्व ट्यूबरकुलोसिस यानी टीबी दिवस 24 मार्च, छः बांग्लादेश का राष्ट्रीय दिवस 26 मार्च, सात भगत सिंह सुखदेव एवं राजगुरु के शहीद दिवस 23 मार्च, आठ गणेश शंकर विद्यार्थी का बलिदान दिवस 25 मार्च, नौ विश्व उपभोक्ता दिवस 14 मार्च, दस विश्व विकलांग दिवस 20 मार्च, ग्यारह विश्व जल दिवस 22 मार्च, राम मनोहर लोहिया जयंती 23 मार्च, तेरह ग्रामीण डाक जीवन बीमा दिवस 24 मार्च, चौदह विश्व थिएटर यानी रंगमंच दिवस 27 मार्च, पंद्रह राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस औद्योगिक संस्थानों की सुरक्षा के लिए 4 मार्च, 16 केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना दिवस 12 मार्च। अप्रैल के महत्वपूर्ण दिवस इस प्रकार हैं। पहला दिन विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल, दूसरा दिन विश्व हीमोफीलिया दिवस 17 अप्रैल, तीन विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस 23 अप्रैल, चार डॉक्टर अंबेडकर जयंती 14 अप्रैल, पाँच पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल, छह विश्व वैमानिकी एवं ब्रह्मांडकी दिवस 14 अप्रैल। मई के महत्वपूर्ण दिवस इस प्रकार हैं। पहला दिवस विश्व श्रमिक दिवस 1 मई, दूसरा दिवस विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 3 मई, तीन विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 8 मई, चार राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 11 मई, पाँच विश्व परिवार दिवस 15 मई, छह आतंकवाद विरोधी दिवस 21 मई, सात, जवाहरलाल नेहरू की पुण्यतिथि दिवस 27 मई। आठ, विश्व अस्थमा दिवस दो मई। नौ, विश्व रेड क्रॉस दिवस चार मई। दस, अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस आठ मई। ग्यारह, विश्व नर्स दिवस तेरह मई। बारह, विश्व दूरसंचार दिवस सत्रह मई। तेरह, जैविक विविधता दिवस बाईस मई। चौदह, विश्व धूम्रपान एवं तंबाकू निषेध दिवस इकतीस मई। जून के महत्वपूर्ण दिवस है। पहला दिन विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून, दूसरा दिन विश्व शरणार्थी दिवस बीस जून, तीन आक्रमण के शिकार अबोध बच्चों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस चार जून, चार अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति स्थापना दिवस छह जून, पाँच पिता दिवस अठारह जून, छह विश्व मधुमेह दिवस सत्ताईस जून, सात महत्वपूर्ण दिन है। पहला दिन विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई, दूसरा दिन भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना दिवस एक जुलाई, तीन कारगिल स्मृति दिवस छब्बीस जुलाई, चार चिकित्सक दिवस डॉक्टर विधान चंद्र रॉय का जन्म दिवस है उस दिन एक जुलाई। अगस्त के महत्वपूर्ण दिन, पहला दिन विश्व स्तनपान दिवस एक अगस्त, दूसरा दिन विश्व युवा दिवस बारह अगस्त, तीन राष्ट्रीय खेल दिवस मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन पर उनतीस अगस्त, चार विश्व शांति दिवस छह अगस्त, पाँच भारत का स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त। सितंबर के महत्वपूर्ण दिन, पहला दिन हिंदी दिवस चौदह सितंबर, दूसरा दिन अभियंता दिवस पंद्रह सितंबर, तीन विश्व बधिर दिवस चौबीस सितंबर, चार शिक्षक दिवस डॉक्टर राधाकृष्णन के जन्मदिन पर पाँच सितंबर, पाँच विश्व याचना दिवस चौदह सितंबर, छह संचयिका दिवस पंद्रह सितंबर, सात ओजोन परत रक्षण दिवस सोलह सितंबर, आठ विश्व पर्यटन दिवस सत्ताईस सितंबर, नौ अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आठ सितंबर, दस रेलवे सुरक्षा बल का स्थापना दिवस बीस सितंबर। अक्टूबर के महत्वपूर्ण दिन, पहला दिन अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस एक अक्टूबर, दूसरा दिन लाल बहादुर शास्त्री जयंती दो अक्टूबर, महात्मा गांधी जयंती भी इसी दिन है दो अक्टूबर, विश्व पशु कल्याण दिवस चार अक्टूबर, चार विश्व पाँच विश्व डाक दिवस नौ अक्टूबर, छह विश्व मानक दिवस चौदह अक्टूबर, सात संयुक्त राष्ट्र दिवस चौबीस अक्टूबर, आठ श्रीमती इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि इकतीस अक्टूबर, नौ विश्व अक्टूबर, विश्व प्रकृति दिवस, विश्व शिक्षक दिवस पाँच अक्टूबर, तेरह वायुसेना दिवस आठ अक्टूबर, चौदह विश्व दृष्टि दिवस दस अक्टूबर, पंद्रह विश्व खाद्य दिवस सोलह अक्टूबर, सोलह विश्व मितव्ययिता दिवस तीस अक्टूबर, सत्रह जयप्रकाश जयंती ग्यारह अक्टूबर, अठारह विश्व आयोडीन अल्पता दिवस इक्कीस अक्टूबर। नवंबर के महत्वपूर्ण दिन, पहला दिन विश्व सेवा दिवस 9 नवंबर, दूसरा दिन विश्व मधुमेह दिवस 14 नवंबर, तीन राष्ट्रीय पत्रकारिता दिवस 17 नवंबर, चार विश्व नागरिक दिवस 19 नवंबर, पाँच विश्व टेलीविज़न दिवस 21 नवंबर, छह राष्ट्रीय विधि दिवस 26 नवंबर, सात सहनशीलता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 16 नवंबर, आठ बाल दिवस 14 नवंबर, चाचा नेहरू का जन्मदिन है इस दिन, नौ विश्व विद्यार्थी दिवस 17 नवंबर, दस विश्व वयस्क दिवस 18 नवंबर, ग्यारह सार्वभौमिक बाल दिवस 20 नवंबर, बारह विश्व मांसाहार निषेध दिवस 25 नवंबर, तेरह राष्ट्रीय विधिक साक्षरता दिवस 9 नवंबर, तेरह विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 26 नवंबर। दिसंबर के महत्वपूर्ण राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस। पहला दिन विश्व एड्स दिवस 1 दिसंबर, दूसरा दिन नौसेना दिवस 4 दिसंबर, तीन विश्व अस्थमा दिवस 11 दिसंबर, चार गोवा मुक्ति दिवस 19 दिसंबर, पाँच किसान दिवस चौधरी चरण सिंह का जन्मदिन है उस दिन 23 दिसंबर, छह अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस 7 दिसंबर, सात दासता की समाप्ति के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2 दिसंबर, आठ विश्व विकलांग दिवस 3 दिसंबर, नौ विश्व बाल कोष दिवस 11 दिसंबर, दस राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस 14 दिसंबर, ग्यारह अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस 5 दिसंबर, बारह केंद्रीय रिजर्व पुलिस का स्थापना दिवस 26 दिसंबर, तेरह रासायनिक दुर्घटना निवारण दिवस 4 दिसंबर, चौदह अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर। 25 भारत के प्रमुख पर्यटन स्थल। पहला पर्यटन स्थल कैनेरी की गुफाएँ, ये मुंबई महाराष्ट्र में है। दूसरा पर्यटन स्थल एलिफेंटा की गुफाएँ, ये भी मुंबई महाराष्ट्र में है। तीन अजंता की गुफाएँ औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। चार एलोरा की गुफाएँ औरंगाबाद के पास महाराष्ट्र में। पाँच कंदरिया महादेव खजुराहो मध्य प्रदेश। छः मदन महल जबलपुर मध्य प्रदेश। सात मृगनयनी का महल ग्वालियर मध्य प्रदेश। आठ धार का किला धार मध्य प्रदेश। नौ गोलकुंडा का किला हैदराबाद आंध्र प्रदेश। दस कोचीन का किला केरल। ग्यारह विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ राजस्थान। बारह कुतुब मीनार दिल्ली। तेरह ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर राजस्थान दिल्ली। पंद्रह तुगलकाबाद दिल्ली। सोलह किशोर सागर कोटा राजस्थान। सत्रह आना सागर अजमेर राजस्थान। अठारह फिरोज शाह कोटला दिल्ली। उन्नीस बूंदी का किला बूंदी राजस्थान। बीस हिलती मीनारें अहमदाबाद गुजरात। इक्कीस पिछोला झील उदयपुर राजस्थान। बाईस कांकरिया झील अहमदाबाद गुजरात। तेईस दरगाह अजमेर शरीफ अजमेर राजस्थान। चौबीस मेहराणा दुर्ग जोधपुर, राजस्थान। पच्चीस गगरून का किला झालावाड़, राजस्थान। छब्बीस मूसी रानी की छतरी अलवर, राजस्थान। सत्ताईस फतेह सागर उदयपुर, राजस्थान। अट्ठाईस जयसमंद उदयपुर, राजस्थान। उनतीस डीग महल डीग, राजस्थान। तीस सहेलियों की बाड़ी उदयपुर, राजस्थान। इकतीस रानी की बाड़ी बूंदी, राजस्थान। बत्तीस छत्र महल बूंदी फोर्ट, राजस्थान। तैतीस जूनागढ़ किला बीकानेर, राजस्थान। चौंतीस कानपुर महल ये धौलपुर, राजस्थान में है। पैंतीस अनिरुद्ध का महल बूंदी फोर्ट में है राजस्थान में। छत्तीस जंतर मंतर जयपुर, राजस्थान। वैसे जंतर मंतर दिल्ली में भी है। सैंतीस नाहरगढ़ फोर्ट जयपुर, राजस्थान। अड़तीस जगमोहन महल कोटा, राजस्थान। उनतालीस जयगढ़ फोर्ट जयपुर, राजस्थान। चालीस भरतपुर का किला भरतपुर, राजस्थान। इकतालीस हवा महल जयपुर, राजस्थान। ये महाराजा प्रताप सिंह ने बस बनाया था सन सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। पर्यटन स्थल बयालीस सुख निवास बूंदी, राजस्थान। इसके बनाने वाले थे राजा बिशन सिंह। निर्माण वर्ष सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी। तियालीस उम्मेद भवन जोधपुर, राजस्थान। इसके निर्माणकर्ता महाराजा उम्मेद सिंह। बादशाह शाहजहां ने बनवाया सन सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी में। छियालीस हुमायूं का मकबरा दिल्ली में, ये हुमायूं की बेगम ने बनवाया सोलह सौ पैंसठ से सोलह सौ चौहत्तर तक इसका निर्माण हुआ। सैंतालीस शालीमार बाग श्रीनगर में है, बादशाह जहांगीर ने बनवाया था। अड़तालीस सेंट जॉर्ज किला चेन्नई तमिलनाडु में है, ये ईस्ट इंडिया कंपनी ने बनवाया था। उनचास शेरशाह का मकबरा सासाराम बिहार में शेरशाह के पुत्र ने बनवाया, पंद्रह सौ का निर्माण हुआ। पचास डच महल केरल में पुर्तगालियों के द्वारा बनवाया गया सन पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। एक उत्तर प्रदेश, ये अकबर ने बनवाया सन पंद्रह सौ इकहत्तर में। बावन आगरा फोर्ट आगरा उत्तर प्रदेश में अकबर ने बनवाया सन पंद्रह सौ छियासठ ईस्वी में। तिरपन पुराना किला दिल्ली में है, ये शेर शाह सूरी ने 1540 से 1544 के मध्य बनवाया। चौवन सती बुर्ज मथुरा उत्तर प्रदेश में है, राजा भगवान दास ने बनवाया सन पंद्रह सौ फोर्ट उत्तर प्रदेश में अकबर ने बनवाया सन पंद्रह सौ छियासठ ईस्वी में। छप्पन अकबर का मकबरा ये सिकंदरा में है उत्तर प्रदेश में, जहांगीर ने बनवाया सन सोलह सौ तेरह ईस्वी में। सत्तावन अकबर का किला इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में है, सम्राट अकबर ने बनवाया था सन पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। अट्ठावन, चश्मे शाही जम्मू कश्मीर में है, अली मर्दान खान ने बनवाया सन सोलह सौ बयालीस ईस्वी में। उनचास, एतमाउद्दौला का मकबरा आगरा, उत्तर प्रदेश, नूरजहां ने बनवाया सन सोलह सौ तेईस ईस्वी में। साठ, ताजमहल आगरा, उत्तर प्रदेश में शाहजहां ने बनवाया सन 1630 से सोलह सौ बावन तक इसका निर्माण चलता रहा। इकसठ, निशात बाग जम्मू कश्मीर, आसफ अली ने बनवाया सन 1633 ईस्वी में। बासठ, चीनी का रोज़ा आगरा, उत्तर प्रदेश, शाहजहां ने बनवाया सन सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में। तिरसठ, शीश महल आगरा, उत्तर प्रदेश, शाहजहां ने बनवाया सन सोलह सौ सैंतीस ईस्वी में। चौसठ, खास महल आगरा, उत्तर प्रदेश, शाहजहां ने बनवाया सोलह सौ छत्तीस ईस्वी में। पैंसठ, दीवान खास, ये आगरा फोर्ट में है उत्तर प्रदेश में, शाहजहां ने बनवाया सन सोलह सौ सैंतीस ईस्वी में। छियासठ, मुंबई हाई कोर्ट, ये मुंबई महाराष्ट्र में है, ब्रिटिश सरकार ने बनवाया था सन अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में। सड़सठ, बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ उत्तर प्रदेश में है, नवाब आसफुद्दौला ने बनवाया सन सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। अड़सठ, छोटा इमामबाड़ा, ये भी लखनऊ उत्तर प्रदेश में है, मोहम्मद अली शाह ने बनवाया अठारहवीं शताब्दी में। उनहत्तर, टीपू का महल बेंगलोर कर्नाटक में है, हैदर अली ने बनाया। सत्तर, लाल बाग बेंगलोर कर्नाटक, ये भी हैदर अली ने बनवाया सन अठारहवीं शताब्दी में। इकहत्तर, गोलघर, ये पटना बिहार में है, ब्रिटिश सरकार ने बनाया सन सत्रह सौ छियासी ईस्वी में। बहत्तर, पादरी की हवेली पटना बिहार में है, फादर कापुचिन ने बनाया सन सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी में। तिहत्तर, फोर्ट विलियम, ये कोलकाता पश्चिम बंगाल में है, लॉर्ड क्लाइव ने बनाया सन सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ इक्यासी तक इसका निर्माण होता रहा। चौहत्तर, बीबी का मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र, औरंगजेब ने बनवाया सन सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में। पचहत्तर, सफदरजंग का मकबरा दिल्ली में, शुजाउद्दौला ने बनाया सन सत्रह सौ तिरपन चौवन ईस्वी में। छिहत्तर, जंतर मंतर दिल्ली, राजा सवाई जयसिंह जयपुर के, उन्होंने सन सत्रह सौ चौबीस ईस्वी में बनवाया। सतहत्तर, विवेकानंद रॉक मेमोरियल तमिलनाडु में, ये उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में बनाया गया। अठहत्तर, बेलूर मठ कोलकाता पश्चिम बंगाल, स्वामी विवेकानंद ने स्थापित किया सन अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। उन्यासी, आनंद भवन इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, पंडित मोतीलाल नेहरू ने बनवाया। अस्सी, लक्ष्मण झूला ऋषिकेश उत्तरांचल सन उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में बनवाया गया। इक्यासी, शांति निकेतन पश्चिम बंगाल में गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने बनवाया सन उन्नीस सौ एक ईस्वी में। बयासी, तारापुर का मछली घर मुंबई महाराष्ट्र में है, ये तारापुर ने बनवाया सन उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। तिरासी साबरमती आश्रम अहमदाबाद गुजरात महात्मा गांधी ने बनवाया सन उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में। चौरासी Prince of Wales museum Mumbai Maharashtra George पंचम ने बनवाया सन उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में। पर्यटन स्थल पिचासी gateway of India Mumbai Maharashtra में है, ये ब्रिटिश सरकार ने बनवाया सन उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में। छियासी Jim Corbett park Nainital Uttaranchal sir Malcolm Hailey ने बनवाया उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में। सत्यासी राष्ट्रपति भवन दिल्ली में ब्रिटिश सरकार ने बनाया सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में वाइसरॉय पैलेस के नाम से। अट्ठासी अफगान चर्च मुंबई महाराष्ट्र ब्रिटिश सरकार ने बनवाया सन अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में। नवासी विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता पश्चिम बंगाल। नब्बे बोटेनिकल गार्डन शिवपुर कोलकाता। इक्यानवे सनसेट पॉइंट ये माउंट आबू राजस्थान पर है। बानवे चार मीनार हैदराबाद आंध्र प्रदेश कुली कुतुब शाह ने बनवाई सन पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में। तिरानवे कांचीपुरम का मंदिर मद्रास तमिलनाडु पल्लव राजा ने बनाया छठी शताब्दी में। चौरानवे मान मंदिर ग्वालियर मध्य प्रदेश राजा मान सिंह तोमर ने बनवाया। चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ सोलह तक इसका निर्माण हुआ। पचानवे कोणार्क मंदिर पुरी उड़ीसा में है। नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया तेरहवीं शताब्दी में। छियानवे जगन्नाथ मंदिर पुरी उड़ीसा चौदह गंगा देव ने बनाया बारहवीं शताब्दी में। सत्तानवे चौसठ योगिनी मंदिर खजुराहो मध्य प्रदेश चंदेल राजाओं ने बनाया नौ सौ पचास ईस्वी में। अट्ठानवे चेन्ना केशव मंदिर वेल्लूर ये विष्णुवर्धन ने बनाया ग्यारह सौ सोलह ईस्वी में। निन्यानवे लक्ष्मण मंदिर छतरपुर मध्य प्रदेश में चंदेल राजाओं ने बनाया 950 से 1050 ईस्वी के बीच में। एक सौ दिलवाड़ा का जैन मंदिर माउंट आबू राजस्थान में है, ये विमल शाह ने बनवाया सन एक हज़ार इकतीस ईस्वी में। एक सौ एक गोविंद देव का मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश सन पंद्रह सौ नब्बे ईस्वी में। एक सौ दो राधा वल्लभ मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश सोलह सौ छब्बीस ईस्वी। एक सौ तीन विष्णुपद मंदिर ने बनवाया सन सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में। एक सौ चार हर मंदिर पटना बिहार महाराजा रणजीत सिंह ने बनवाया सन अठारह सौ दो ईस्वी में। एक सौ पाँच स्वर्ण मंदिर की स्वर्ण छत ये अमृतसर पंजाब में बनवाई महाराजा रणजीत सिंह ने सन 1802 ईस्वी में। 106 काली मंदिर कोलकाता पश्चिम बंगाल रानी रासमोनी ने बनाई सन अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में ईस्वी में। 107 जैन मंदिर अजमेर राजस्थान सेठ मूलचंद सोनी ने बनवाया सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। इसको सोनी जी की नशियाँ भी कहते हैं। 108 रंग जी का मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश सन अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में निर्माण हुआ। 109 शाहजी का मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी निर्माण वर्ष।
110 लक्ष्मी नारायण मंदिर दिल्ली, बिरला परिवार ने बनवाया सन उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में। 111 द्वारकाधीश मंदिर मथुरा, उत्तर प्रदेश, ग्वालियर के भक्तों ने बनाया सन 1914 ईस्वी में। 112 खिड़की मस्जिद दिल्ली में 1626 ईस्वी में। 113 शेरशाही मस्जिद पटना बिहार, परवेज शाह ने बनवाई सन 1621 ईस्वी में। 114 मक्का मस्जिद हैदराबाद आंध्र प्रदेश, कुली कुतुब शाह ने बनवाई सन 1614 ईस्वी में। 115 पत्थर की मस्जिद पटना बिहार, परवेज शाह ने बनवाई सन 1621 ईस्वी। 116 पत्थर मस्जिद जम्मू कश्मीर, नूरजहां ने बनवाई सन 1623 ईस्वी। 117 जामा मस्जिद आगरा उत्तर प्रदेश, शाहजहां ने बनवाई सन 1624 ईस्वी में, सन 1644 ईस्वी में, सॉरी। 118 मोती मस्जिद आगरा फोर्ट में है उत्तर प्रदेश, शाहजहां 1646 से सोलह ईस्वी के बीच में। 119 जामा मस्जिद दिल्ली, शाहजहां ने बनवाई सन 1650 से 1656 तक इसका निर्माण हुआ। 120 मोती मस्जिद लाल किला दिल्ली में, यह औरंगजेब ने बनवाया सन सोलह सौ उनसठ ईस्वी में। 121 हजरत बल मस्जिद श्रीनगर कश्मीर। 122 चरार शरीफ श्रीनगर कश्मीर, ये जैनुल आबिदीन ने बनवाई सन 1460 ईस्वी में। 123 नाखुदा मस्जिद कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। 26 भारत की प्रतिरक्षा। भारत की रक्षा के लिए सेना का गठन किया गया है, जिसका सर्वोच्च सेनापति भारत का राष्ट्रपति होता है। किंतु रक्षा संबंधी सारा कार्य केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा किया जाता है। रक्षा मंत्री सशस्त्र सेनाओं के प्रशासन का कार्य करता है। भारतीय सशस्त्र सेनाओं को निम्नलिखित तीन भागों में बांटा गया है। पहला भाग थल सेना आर्मी, इसका प्रधान chief of the army staff होता है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। इसे पांच कमांडो में बांटा गया है, जिनका विवरण इस प्रकार है। कमांड पश्चिमी कमांड शिमला में है, उत्तरी कमांड उधमपुर, मध्य कमांड लखनऊ, पूर्वी कमांड कोलकाता, दक्षिणी कमांड पुणे, दक्षिण पश्चिम कमांड जिसका प्रस्ताव है जयपुर के लिए। प्रत्येक command general officer commanding in chief के अधीन होती है। दूसरा भाग है जल सेना नेवी, इसका प्रधान एडमिरल रैंक का chief of the naval staff होता है। इसका मुख्यालय भी दिल्ली में है। समस्त जल सेना को तीन कमांडों में बांटा गया है। इनका अधिकारी एक वाइस एडमिरल होता है। प्रत्येक कमांड का विवरण इस प्रकार है। कमांड पूर्वी कमांड मुख्यालय विशाखापट्टनम, दक्षिणी कमांड मुख्यालय कोच्चि, पश्चिम कमांड मुख्यालय मुंबई। तीन वायुसेना एयरफोर्स, इसका प्रधान एयर चीफ मार्शल रैंक का होता है, जिसे chief of the air staff कहा जाता है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। वायुसेना को सात कमांडों में बांटा गया है, जिनका विवरण इस प्रकार है। कमांड पूर्वी कमांड शिलोंग मुख्यालय है।
केंद्रीय कमांड इलाहाबाद, दक्षिण पश्चिम कमांड मुख्यालय Jodhpur, maintenance command Nagpur, command पश्चिम कमांड मुख्यालय नई दिल्ली, दक्षिणी कमान तिरुवनंतपुरम, ट्रेनिंग कमान बेंगलुरु में है। चार कमीशन्ड अफसरों की पद श्रेणियाँ इस प्रकार हैं। स्थल सेना में सबसे ऊपर जनरल, फिर lieutenant general, major general, brigadier, colonel, lieutenant colonel, major, captain, lieutenant. वायुसेना में कमीशन अफसरों की पद श्रेणियाँ इस प्रकार है। वायुसेना air marshal, air vice marshal, air commodore, group captain, wing commander, squadron leader, flight lieutenant, flying officer. जल सेना के अफसरों की पद श्रेणी इस प्रकार है। जल सेना के मुख्य हैं admiral, vice admiral, rear admiral, commodore, captain, commander, lieutenant commander, lieutenant, sub lieutenant. सत्ताईस भारत के सैनिक प्रशिक्षण संस्थान इस प्रकार है। थल सेना आर्मी के प्रशिक्षण संस्थान नेशनल है, इन्फेंट्री स्कूल महू में है मध्य प्रदेश में, आर्टिलरी स्कूल देवलाली में है में है, defence service staff college Wellington में है, आर्म्ड सेंटर अहमदनगर में है। वायुसेना एयरफोर्स के प्रशिक्षण संस्थान इस प्रकार हैं। Air force administrative college Coimbatore, elementary flying school Bidar, air force academy Hyderabad, air force technical college Jalahalli Bangalore. नौसेना नेवी के प्रशिक्षण संस्थान इस प्रकार हैं। ISS Chilka Bhubaneswar, INS Tsirkars Visakhapatnam, INS Shivaji Lonavala, IN Venduruthy Cochin, Indian naval अट्ठाईस भारत की आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था। भारतीय प्रतिरक्षा से संबंधित कुछ प्रमुख संस्थानों का विवरण इस प्रकार है। नेशनल कैडेट कोर एनसीसी, इसकी स्थापना 1948 ईस्वी में की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य था भारत की रक्षा के प्रति युवकों तथा युवतियों को जागरूक करना तथा उन्हें अंतिम रक्षा पंक्ति के लिए तैयार रखना। इसका आदर्श वाक्य एकता और अनुशासन है। प्रादेशिक सेना, इसका गठन रक्षा की द्वितीय पंक्ति के रूप में किया गया। इसमें 18 से 35 वर्ष की आयु के नौजवान नागरिक भर्ती किए जाते हैं। इन्हें पार्ट टाइम में सैनिक प्रशिक्षण दिया जाता है और आपात स्थिति में इस सेना को बुलाया जाता है। सीमा सुरक्षा बल, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में की गई। इसका प्रमुख कार्य शत्रु सेना की घुसपैठ तथा सीमा उल्लंघन से अपने देश की सीमा को सुरक्षित बनाना है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। गृह रक्षा वाहिनी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में की गई। इसका मुख्य कार्य आंतरिक सुरक्षा में पुलिस की सहायता करना, हवाई हमले के दौरान सहायता करना, आग तथा बीमारी के दौरान हर प्रकार की सहायता करना है। असम राइफल्स, पूर्वोत्तर में भारत म्यांमार सीमा और भारत चीन सीमा की सुरक्षा असम राइफल्स द्वारा की जाती है। देश के इस प्राचीनतम अर्धसैनिक बल की स्थापना सन 1835 ईस्वी में हुई थी। ये केंद्रीय सशस्त्र बल है जिसकी 33 बटालियनें हैं। इसका मुख्यालय शिलोंग में है। राष्ट्रीय सुरक्षा guards, national security guards NSG. देश में आतंकवाद की चुनौती का सामना करने के लिए उन्नीस सौ चौरासी में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड्स की स्थापना की गई। एनएसजी।
यूनाइटेड किंगडम यूके के S S S A S और जर्मनी के जीएसजी नौ कमांडो बलों के पैटर्न पर आधारित है। इसके दो समूह हैं, special action group SAG जिसमें सैन्य कर्मचारी होते हैं और स्पेशल ग्रुप एसआरजी जिसमें राज्य पुलिस बलों के कर्मचारी होते हैं। एनएसजी कमांडो को आमतौर पर ब्लैक कैट कमांडो के नाम से जाना जाता है। इनकी ट्रेनिंग मानेसर, हरियाणा में होती है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, central industrial security force CISF, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में की गई। इस बल पर केंद्रीय सरकार के औद्योगिक परिसरों में काम को सुरक्षा प्रदान करने की ज़िम्मेदारी है। इस बल के अधिकारियों को हैदराबाद में स्थित राष्ट्रीय औद्योगिक सुरक्षा अकादमी में प्रशिक्षण दिया जाता है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, central reserve police force CRPF, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में की गई। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। इसे पहले क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस कहा जाता था। 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास के बाद से इसे सीआरपीएफ कहा जाने लगा। राजस्थान के माउंट आबू में सीआरपीएफ एकेडमी स्थित है। यहाँ इस बल के अधिकारियों को ट्रेनिंग दी जाती है। इसके अलावा नीमच मध्य प्रदेश, कोयम्बटूर तमिलनाडु और नांदेड़ महाराष्ट्र में सीआरपीएफ के तीन प्रशिक्षण कॉलेज हैं, जहाँ अधीनस्थ अधिकारियों के लिए पाठ्यक्रम चलाए जाते हैं। नोट, त्वरित कार्य बल, रैपिड एक्शन फोर्स आरएएफ सीआरपीएफ का ही भाग है, जिसकी स्थापना दंगों जैसी स्थितियों में से निपटने के लिए उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। सशस्त्र सीमा बल एसएसबी 15 दिसंबर 2003 से पहले तक इसका नाम स्पेशल सर्विस ब्यूरो था। इसका गठन उन्नीस में किया गया था। इसका गठन का मुख्य उद्देश्य उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद सीमावर्ती क्षेत्रों के लोगों में विश्वास पैदा करना और देशभक्ति की भावना का विकास करना था। एसएसबी 15 जनवरी 2001 से गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में है। वर्तमान में भारत, नेपाल और भारत भूटान सीमाओं पर कार्यरत एसएसबी इससे पहले भारत चीन के सीमावर्ती क्षेत्रों के अलावा राजस्थान, गुजरात, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय और सिक्किम की सीमाओं पर अपनी सेवा दे चुका है। चार सौ बासठ। भारत तिब्बत सीमा police, Indo Tibetan border police ITBP. अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में उत्तरी सीमा पर हुए चीनी हमले के बाद हिमालय के बंजर, बीहड़ और दुर्गम क्षेत्रों की सुरक्षा के लिए एक ऐसे समन्वित गुप्तचर लड़ाकू बल की आवश्यकता महसूस की गई जो परंपरागत पुलिस बलों से अलग तरह का हो। इस आवश्यकता को पूरा करने के लिए भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी की स्थापना की गई। भारत तिब्बत सीमा पुलिस का मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसका अध्यक्ष महानिदेशक होता है। आईटीबीपी का आदर्श वाक्य शौर्य, दृढ़ता, कर्मनिष्ठा है। यह बल वर्तमान में मध्य और पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में आपदा प्रबंधन की नोडल एजेंसी का दायित्व संभालने के साथ साथ कैलाश मानसरोवर यात्रा के दौरान तीर्थयात्रियों को सुरक्षा, संचार और स्वास्थ्य सुविधाएँ भी उपलब्ध करवाता है। संगठन विभिन्न संगठनों के स्थापना वर्ष और मुख्यालय इस प्रकार हैं। असम राइफल्स ए आर स्थापना वर्ष 1835 ईस्वी, मुख्यालय शिलोंग। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, central reserve police force CRPF, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी, मुख्यालय नई दिल्ली। राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी, नई दिल्ली। प्रादेशिक सेना टेरिटोरियल आर्मी टीए स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, ये विभिन्न राज्यों में है। भारत सीमा पुलिस, भारत तिब्बत सीमा police, Indo Tibetan border police ITBP, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बासठ ईस्वी, नई दिल्ली। होमगार्ड्स एचजी, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बासठ ईस्वी, ये विभिन्न राज्यों में है। सीमा सुरक्षा बल बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी, मुख्यालय नई दिल्ली। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल central industrial security force CISF, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, मुख्यालय नई दिल्ली। तटरक्षा बल कोस्ट गार्ड्स, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी, मुख्यालय नई दिल्ली। राष्ट्रीय सुरक्षा guards national security guards NSG, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी, सॉरी उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी, मुख्यालय नई दिल्ली। राज्य पुलिस विभिन्न राज्यों में है। उनतीस प्रमुख राज्यों के स्थापना दिवस इस प्रकार है। एक जनवरी नागालैंड दिवस है, इक्कीस जनवरी मणिपुर, मेघालय एवं त्रिपुरा दिवस, छह फरवरी जम्मू कश्मीर दिवस है, बीस फरवरी मिजोरम एवं अरुणाचल प्रदेश दिवस, ग्यारह मार्च अंडमान निकोबार द्वीप समूह दिवस, बाईस मार्च बिहार दिवस, तीस मार्च राजस्थान दिवस, एक अप्रैल उत्कल उड़ीसा दिवस, चौदह अप्रैल तमिलनाडु दिवस, पंद्रह अप्रैल हिमाचल प्रदेश दिवस, एक मई गुजरात एवं महाराष्ट्र दिवस, सोलह मई सिक्किम दिवस, एक नवंबर उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, केरल एवं आंध्र प्रदेश दिवस, उन्नीस दिसंबर गोवा दिवस। तीस भारत के प्रमुख शोध संस्थान। पहला शोध संस्थान भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, दूसरा शोध संस्थान केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कोयम्बटूर में है, तीन केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान राजामंद्री, चार भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कानपुर, पाँच राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल, छह केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई, सात केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ, आठ भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान नई दिल्ली, नौ रमण अनुसंधान संस्थान बेंगलोर, दस राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला जमशेदपुर, ग्यारह कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान अहमदाबाद, बारह राष्ट्रीय प्रतिरोधक विज्ञान संस्थान नई दिल्ली, तेरह भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ट्रॉम्बे, चौदह भारतीय पेट्रोलियम संस्थान देहरादून, पंद्रह भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जलाहाली, सोलह Tata Institute of Fundamental Research, Mumbai. सत्रह Indian Security Press, Nashik Road, Pune. अठारह केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान, मैसूर। उन्नीस केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान, रुड़की। बीस केंद्रीय कांच तथा मृत्तिका अनुसंधान संस्थान, कोलकाता। इक्कीस केंद्रीय विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान, कराईकुड़ी, तमिलनाडु। बाईस केंद्रीय यांत्रिक इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान, दुर्गापुर। तेईस केंद्रीय नमक और समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान, भावनगर, गुजरात। चौबीस भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, नई दिल्ली। पच्चीस राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान, हैदराबाद। छब्बीस केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान, कासरगोड। सत्ताईस केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, कटक। अट्ठाईस केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान, शिमला। उनतीस केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान, देहरादून। तीस भारतीय लौह अनुसंधान संस्थान, रांची। इकतीस केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान, जलगोड़ा। बत्तीस केंद्रीय खनन अनुसंधान केंद्र, धनबाद। तैंतीस भारतीय सर्वेक्षण विभाग, देहरादून। चौंतीस भारतीय मौसम वेधशाला, पुणे। पैंतीस जीवाणु प्रौद्योगिकी संस्थान, चंडीगढ़। छत्तीस प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान, गांधीनगर। सैंतीस भारतीय भूचुंबकीय संस्थान, मुंबई। अड़तीस भारतीय खगोल खगोल संस्थान, बेंगलोर। उनतालीस राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान, पणजी। चालीस डीजल लोकोमोटिव वर्क्स, वाराणसी। इकतालीस केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान, नई दिल्ली। बयालीस केंद्रीय ट्रैक्टर संस्थान, नई दिल्ली। तियालीस केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान, लखनऊ। चवालीस भारतीय रासायनिक जैविकी संस्थान, कोलकाता। पैंतालीस उच्च अक्षांश अनुसंधान प्रयोगशाला, गुलमर्ग। छियालीस केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान, नागपुर। सैंतालीस औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र, लखनऊ। अड़तालीस कोशिकीय तथा आणविक जीव विज्ञान केंद्र, हैदराबाद। उनचास भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग, कोलकाता। पचास केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान, कोलकाता। इक्यावन अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, नई दिल्ली। इकतीस भारत के सांस्कृतिक संस्थान एवं स्थापना वर्ष। पहला संस्थान ललित कला अकादमी, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौवन। दूसरा संस्थान संगीत नाटक अकादमी, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरपन। तीन राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय उन्नीस सौ पचहत्तर से एक स्वायत्त संस्थान के रूप में वैसे स्थापित हुआ उन्नीस सौ उनसठ में। चार साहित्य अकादमी उन्नीस सौ चौवन। पांचवा संस्थान भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में स्थापित हुआ। छह एशियाटिक समाज सत्रह सौ चौरासी स्थापना वर्ष। सात भारतीय मानव विज्ञान सर्वेक्षण स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पैंतालीस। आठ इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौवन। नौ भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण स्थापना वर्ष अठारह सौ इकसठ। बत्तीस भारत के प्रमुख वाद्य यंत्र और उनके वादक। पहला वाद्य यंत्र सितार।
प्रमुख वादक इनके पंडित रविशंकर, निखिल बैनर्जी, विलायत खां, बंदे हसन, शाहिद परवेज, उमाशंकर मिश्र, बुद्धादित्य मुखर्जी आदि। दूसरा वाद्य यंत्र तबला, उनके वादक जाकिर हुसैन, लतीफ़ खां, अल्लाह रखा खां, गुदई महाराज, किशन महाराज, फैयाज खां, सुखविंदर सिंह आदि। तीन बांसुरी वादक बन्नालाल घोष, हरिप्रसाद चौरसिया, वी कुंजमणि, एन नीला, राजेंद्र प्रसन्ना, राजेंद्र कुलकर्णी आदि। चार सरोद वादक अमजद अली खां, अली अकबर खां, अलाउद्दीन खां, हाफिज खां, विश्वजीत रॉय चौधरी, जरीन दारूवाला, मुकेश शर्मा आदि। पाँच शहनाई वादक बिस्मिल्ला खां, दयाशंकर, जगन्नाथ, अली अहमद हुसैन खां आदि। छह वायलिन वादक doctor N Rajan, Vishnu Govind Jog, L Subramaniam, Sangeeta Rajan, Kunnakudi Vaidyanathan, T N Krishnan आदि। सात वीणा वादक S Balachandran, Badruddin Dagar, Kalyan Krishna Bhagavatar, B Doraiswamy Iyengar आदि। आठ संतूर वादक भजन सोपोरी, शिव कुमार शर्मा आदि। नौ पखावज वादक उस्ताद रहमान खां, गोपाल दास, छत्रपति सिंह आदि। दस रुद्रवीणा वादक उस्ताद सादिक अली खां, असद अली खां आदि। ग्यारह मृदंग वादक ठाकुर भीकम सिंह, पालधार रघु, डॉक्टर जगदीश सिंह आदि। बारह सारंगी वादक उस्ताद बिंदु खां। तेरह नादस्वरम वादक शेख चिन्ना मौलाना, राजरत्न पिल्लई, निरुस्वामी पिल्लई आदि। चौदह सिमझनी वादक जुबीन मेहता। तैतीस प्रमुख शास्त्रीय नृत्य एवं उनके कलाकार। पहला नृत्य भरतनाट्यम कलाकार यामिनी कृष्णमूर्ति, सोनल मानसिंह, रुक्मणी देवी अरुंडले, टी बाल सरस्वती, पद्म सुब्रमण्यम, एस के सरोज, रामगोपाल, लीला सैमसन, मृणालिनी साराभाई, वैजयंतीमाला बाली, मालविका सरकार। दूसरा नाट्य नृत्य कुचिपुड़ी कलाकार यामिनी कृष्णमूर्ति, लक्ष्मी नारायण शास्त्री, राधा रेड्डी, राजा रेड्डी, स्वप्न सुंदरी, वेदांतम सत्यनारायण वेम्पत्ति, चेना सत्यम। तीन ओडिसी कलाकार संयुक्ता पाणिग्रही, सोनल मानसिंह, किरण सहगल, माधवी मुदगल, रानी कर्ण, कालीचरण पटनायक, इंद्राणी रहमान, Sharon Lowen, United States of America USA के हैं, मिर्ता बारवी अर्जेंटीना के हैं। नृत्य गुरु इनके इस प्रकार हैं: मोहन महापात्र, केलूचरण महापात्र, पंकज चरण दास, हरे कृष्ण बेहरा, मायाधर रावत। चार कथकली कलाकार बल्लतोल नारायण मेनन, उदय शंकर, कृष्ण नायर, शांता राव, मृणालिनी साराभाई, आनंद शिवरमन, कृष्णन कुट्टी आदि।
पाँच कथक कलाकार बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, सुखदेव महाराज, सीतारा देवी, गोपी कृष्ण, शोभना नारायण, मालविका सरकार, चंद्रलेखा, बिंदादीन महाराज, अच्छन महाराज और नारायण प्रसाद। छह मणिपुरी कलाकार हैं गुरु अमली सिंह, आतम सिंह, नलकुमार सिंह, जावेरी बहनें, दर्शन, नयना, सुवर्णा तथा रंजना जावेरी, सविता मेहता, कलावती देवी, चारू माथुर, सोनारिक सिंह, गोपाल सिंह। सात नृत्य मोहिनी अट्टम कलाकार कल्याणी अम्मा, भारती शिवाजी, रागिनी देवी, हेमा मालिनी, श्रीदेवी, शांता राव, तारा निडिगाडी, गीता गायक आदि। नोट, कथकली नृत्य शैली का सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षण संस्थान भारत पूजा स्थित केरल कलामंडलम है। राज्यों से संबंधित लोक नृत्य। पहला राज्य झारखंड, इसके लोक नृत्य हैं छऊ, सरहुल, जट जटिन, कर्मा, डांगा, विदेशिया, सोहराई। दूसरा राज्य उत्तरांचल, इसके लोक नृत्य हैं गढ़वाली, कुमायूं, कजरी, झोरा, रासलीला, चपादी। तीन आंध्र प्रदेश, लोक नृत्य कुचिपुड़ी शास्त्रीय है, घंटा मर्दला, मोहिनीअट्टम, कुम्मी, सिद्धि, मधुरी, छड़ी। चार छत्तीसगढ़ नृत्य हैं गौडी, कर्मा, झूमर, डागला, पाली, टपाली, नवरानी, दिवारी। पाँच अरुणाचल प्रदेश, वहाँ के लोक नृत्य हैं मुखौटा नृत्य, युद्ध नृत्य आदि। छह हिमाचल प्रदेश, लोक नृत्य धमान, छपेली, महाथू, नटी, डांगी, चंबा, थाली, झेंता, डफ, डंडा नाच आदि। सात गोवा, लोक नृत्य मांडी, झागोर, खोल, ढकनी आदि। आठ असम, लोक नृत्य बिहू, बिछुआ, नट पूजा, महारास, खेल गोपाल, झुमुरा, होब्जानाई, कली गोपाल, नागा नृत्य, बुगुरुम्बा, अंकिया नाट आदि। नौ पश्चिम बंगाल, लोक नृत्य काठी, गंभीरा, ढाली, जात्रा, बाउल, मरसिया, कीर्तन आदि। दस केरल, लोक नृत्य कथकली ये शास्त्रीय है। ओट्टम, थुलाल, मोहिनी अट्टम शास्त्रीय, काली अट्टम, पादियानी। ग्यारह मेघालय, लोक नृत्य लाहो, बांग्ला आदि। बारह मणिपुर, लोक नृत्य मणिपुरी शास्त्रीय, राखाल, नटरास, महारास, राखत आदि। तेरह नागालैंड, लोक नृत्य चौंग, खैवा, लीम, नुरालीम आदि। चौदह उड़ीसा, लोक नृत्य ओडिसी शास्त्रीय, सवारी, धूमरा, पैका, मुंडरी, छऊ, आया आदि। पंद्रह महाराष्ट्र, यहाँ के लोक नृत्य हैं लावणी, नकटा, कोली, लेझिम, गफा, बोहदा, गौरीचा, ललिता, तमाशा, मौनी, लेजम, पोवाड़ा आदि। सोलह कर्नाटक, लोक नृत्य है यहाँ के यक्षगान, कुनीता, करगा, लांबी, वीरगास्य आदि। सत्रह गुजरात, लोक नृत्य गरबा, डांडिया, टिप्पणी जुरियून, भवई, रासलीला, लास्या, पणिहारी आदि। अठारह पंजाब, लोक नृत्य हैं भांगड़ा, गिद्धा, डफ, धमान आदि। उन्नीस राजस्थान, यहाँ के लोक नृत्य हैं घूमर, घापाल, फुंदी, पणिहारी, जिंदाद, नेजा, गणगौर आदि। बीस मिजोरम, अनटम, पाखुपिला, चेरोकान आदि। इक्कीस जम्मू कश्मीर, लोक नृत्य रव, हिकात, मंदजास, कूद दंडी नाच, दमाली आदि। बाईस तमिलनाडु, लोक नृत्य भरतनाट्यम, कुमी, कोलट्टम, कावड़ी आदि। तेईस उत्तर प्रदेश, लोक नृत्य यहाँ के रासलीला, नौटंकी, झूला, कजरी, जद्दा, चाचरी, जैता। पैंतीस समाधि स्थल मुख्य ये है। पहला समाधि स्थल राजघाट महात्मा गांधी का है। दूसरा समाधि स्थल विजय घाट लाल बहादुर शास्त्री का। तीन किसान घाट चौधरी चरण सिंह। चार वीर भूमि राजीव गांधी। पाँच महाप्रयाण घाट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। छह शांतिवन पंडित जवाहरलाल नेहरू। सात शक्ति स्थल श्रीमती इंदिरा गांधी। आठ अभय घाट मोरारजी देसाई। नौ समता स्थल जगजीवन राम। छत्तीस प्रमुख व्यक्तियों से संबंधित स्थान इस प्रकार हैं। पहला स्थान कोर्सिका नेपोलियन से संबंधित है। दूसरा स्थान कपिलवस्तु गौतम बुद्ध का। तीन मैसेडोनिया सिकंदर महान से संबंधित है। चार ट्रिफलगर नेल्सन। पाँच जलियांवाला बाग जनरल डायर से संबंधित है। छह आनंद भवन पंडित जवाहरलाल नेहरू का निवास स्थान था। सात चित्तौड़गढ़ महाराणा प्रताप ने यहीं से युद्ध किया था अकबर के विरुद्ध। आठ हल्दी घाटी महाराणा प्रताप से संबंधित। नौ साबरमती महात्मा गांधी का आश्रम। दस मकदूनिया सिकंदर महान से संबंधित। ग्यारह शांति निकेतन रविंद्रनाथ ठाकुर ने यहाँ विश्वविद्यालय बनाया। बारह तलवंडी गुरु नानक से संबंधित। तेरह सेवाग्राम महात्मा गांधी से संबंधित। चौदह पावापुरी महावीर स्वामी से संबंधित। पंद्रह कुशीनगर गौतम बुद्ध से संबंधित है। सोलह जेरूसलम ईसा मसीह से संबंधित। सत्रह लुम्बिनी गौतम बुद्ध से संबंधित। अठारह मक्का मोहम्मद साहब से संबंधित है। उन्नीस वाटरलू नेपोलियन से संबंधित है। बीस पोरबंदर महात्मा गांधी का जन्म स्थान। इक्कीस बारडोली सरदार पटेल से संबंधित। बाईस फतेहपुर सीकरी अकबर महान ने बनाया था। तेईस पौंडीचेरी अरविंद घोष का आश्रम है वहाँ से संबंधित है। पच्चीस पवनार विनोबा भावे का आश्रम। छब्बीस श्रीरंगपट्टनम टीपू सुल्तान का स्थान है। सत्ताईस कुंडग्राम महावीर से संबंधित। अट्ठाईस जीरा देवी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से संबंधित। उनतीस कटक सुभाष चंद्र बोस का जन्म स्थान। तीस त्रिमूर्ति भवन पंडित जवाहरलाल नेहरू यहाँ रहते थे नई दिल्ली में। सैंतीस प्रमुख व्यक्तियों के लोकप्रिय उपनाम।
पहले प्रमुख व्यक्ति सीमांत गांधी, खान अब्दुल गफ्फार खां को कहते थे। दूसरा उपनाम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का को वो कहते थे। तीन बापू, ये महात्मा गांधी का नाम था। चार वयोवृद्ध पुरुष दादा भाई नौरोजी, पाँच लोह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल, छह शांति पुरुष लाल बहादुर शास्त्री, सात पंजाब केसरी लाला लाजपत राय, आठ बंगाल केसरी आशुतोष मुखर्जी, नौ बिहार केसरी डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह, दस आंध्र केसरी टी प्रकाशम, ग्यारह शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला, बारह बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान, तेरह देशबंधु चितरंजन दास, चौदह दीनबंधु सी एफ एंड्रूज, पंद्रह लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, सोलह लोकनायक जयप्रकाश नारायण, सत्रह जननायक कर्पूरी ठाकुर, अठारह राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन, उन्नीस गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, बीस गुरुजी एम एस गोलवलकर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, इकतालीस राजाजी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, इक्कीस देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बाईस अजात शत्रु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तेईस कश्मीर का अकबर जैनुल आबदीन, चौबीस नेताजी सुभाष चंद्र बोस, पच्चीस चाचा पंडित जवाहरलाल नेहरू, छब्बीस युवा तुर्क श्री चंद्रशेखर, सत्ताईस ताऊ चौधरी देवीलाल को कहते थे, अट्ठाईस शहीद आजम भगत सिंह, उनतीस माता वसंत एनी बेसेंट को कहते थे, तेईस भारत कोकिला सरोजिनी नायडू, इकतीस स्वर कोकिला लता मंगेशकर, बत्तीस उड़न परी पीटी उषा, तैतीस निर्मल हृदय मदर टेरेसा, चौंतीस विश्व कवि रविंद्रनाथ ठाकुर, पैंतीस कवि गुरु रविंद्रनाथ ठाकुर, छत्तीस सरदार वल्लभ भाई पटेल, सैंतीस तोताए हिंद अमीर खुसरो, अड़तीस बाबूजी जगजीवन राम, उनतालीस भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त, चालीस भारतीय मैकियावेली चाणक्य, छप्पन हरियाणा हरिकेन कपिल देव क्रिकेटर, बयालीस स्पैरो मेजर जनरल राजेंद्र सिंह, तियालीस महामना पंडित मदन मोहन मालवीय, चवालीस अंकल हो हो ची मिन्ह, पैंतालीस सुपर कैट क्लाइव लॉयड, छियालीस बिहार विभूति श्री अनुग्रह नारायण सिंह, सैतालीस देशप्रिय यतीन्द्र मोहन सेन गुप्त, अड़तालीस भारतीय फिल्मों के पितामह धुंडीराज गोविंद फाल्के, उनचास विरोधाभासों का मिश्रण मोहम्मद बिन तुगलक, पचास विद्रोही कवि काजी नजरुल इस्लाम, इक्यावन man of destiny Napoleon Bonaparte, बावन grand man of Britain Gladstone, तिरपन मैडम क्वीन महारानी एलिजाबेथ टू, चौवन कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना, पचपन भारतीय पुनर्जागरण के प्रभात नक्षत्र राजा राम मोहन रॉय, सत्तावन little master cricketer Sunil Gavaskar, अट्ठावन, हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद। उनसठ, फ्यूरर एडोल्फ हिटलर। साठ, word of Avon William Shakespeare. इकसठ, भारत का शेक्सपियर महाकवि कालिदास। बासठ, गुजरात के जनक रविशंकर महाराज। तिरसठ, भारतीय इतिहास के नृप निर्माता सैयद बंधु। चौसठ, महात्मा गांधी के पाँचवें पुत्र जमनालाल बजाज। पैंसठ, लिटिल कॉर्पोरल नेपोलियन बोनापार्ट। छियासठ, black Gandhi Martin Luther King junior America के। सड़सठ, father of English poetry Geoffrey Chaucer. अड़सठ, Maid of Orleans Joan of Arc. उनहत्तर, लाल बाल पाल, लाल लाला लाजपत राय, बाल बाल गंगाधर तिलक एवं पाल विपिन चंद्र पाल। अड़तीस, महान कार्यों से संबंधित व्यक्ति, रेड क्रॉस की स्थापना की हेनरी ड्यूनेंट ने, रेड गार्ड्स की स्थापना की गैरीबाल्डी ने, संस्कृत व्याकरण के जनक पाणिनि, शांति निकेतन की स्थापना की गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने, पवनार आश्रम की स्थापना Vinoba Bhave, League of Nations के संस्थापक वुड्रो विल्सन, खालसा पंथ के संस्थापक गुरु गोविंद सिंह, ऑरोविल आश्रम पौंडीचेरी की स्थापना की अरविंद घोष ने, स्काउटिंग की स्थापना बेडन पावेल, समाजवाद के प्रवर्तक आचार्य नरेंद्र देव, आनंदवन की स्थापना बाबा आमटे, विश्व भारती की स्थापना गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर, भूदान आंदोलन के प्रवर्तक विनोबा भावे, स्वर्ण मंदिर का निर्माण गुरु अर्जुन देव ने किया, न्याय दर्शन के संस्थापक महर्षि गौतम। उनतालीस प्रमुख पुरस्कार एवं सम्मान। पुरस्कार, पहला पुरस्कार नोबेल पुरस्कार, ये साहित्य, चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, शांति के लिए ये सभी 1901 से शुरू हुए एवं अर्थशास्त्र उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरू हुआ। इन क्षेत्रों के लिए सात मिलियन स्वीडिश क्रोनर का पुरस्कार है। दो पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में ये 1917 से शुरू हुआ, दस हजार डॉलर का पुरस्कार है। तीन ऑस्कर पुरस्कार फिल्म क्षेत्र में उन्नीस सौ उनतीस से चल रहा है। चार कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में उन्नीस सौ बावन से एक हजार पाउंड का है। पाँच बुकर पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनहत्तर से है, इक्कीस हजार पाउंड का है। छह ग्रैमी पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में उन्नीस सौ अट्ठावन से है। सात रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, ये सरकारी सेवा, जन सेवा, पत्रकारिता, साहित्य, संचार, अंतर्राष्ट्रीय समझ के क्षेत्र में है, उन्नीस सौ सत्तावन से चल रहा है, पचास हजार डॉलर का पुरस्कार है।
आठ भारत रत्न कला, साहित्य, विज्ञान के क्षेत्र में विशिष्ट सेवा तथा जनसेवा के लिए। नौ दादा साहब फाल्के पुरस्कार फ़िल्म के क्षेत्र में 1970 से है, दो लाख रुपए का पुरस्कार। दस ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में 1965 से चल रहा है, पाँच लाख रुपए का। ग्यारह सरस्वती सम्मान साहित्य के क्षेत्र में उन्नीस सौ इक्यानवे से चल रहा है, पाँच लाख रुपए का। बारह वाचस्पति पुरस्कार संस्कृत साहित्य में उत्कृष्ट योगदान के लिए उन्नीस सौ बानवे में स्थापित हुआ, एक लाख रुपए का पुरस्कार है। तेरह शंकर पुरस्कार भारतीय दर्शन, संस्कृति तथा कला क्षेत्र में डेढ़ लाख रुपए का पुरस्कार है। चौदह व्यास सम्मान साहित्य के क्षेत्र के में है। पंद्रह कबीर पुरस्कार सामाजिक सद्भाव के क्षेत्र में। सोलह ध्यानचंद पुरस्कार खेलों में जीवन भर की उपलब्धियों के लिए तीन लाख रुपए का पुरस्कार है। सत्रह द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में उन्नीस से चल रहा है, तीन लाख रुपए का पुरस्कार। अठारह अर्जुन पुरस्कार खेल के क्षेत्र में उन्नीस सौ इकसठ से पुरस्कार है, तीन लाख रुपए का। उन्नीस राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार खेलों में सराहनीय प्रदर्शन के लिए उन्नीस सौ बानवे में स्थापित हुआ पुरस्कार, पाँच लाख रुपए का। बीस भटनागर पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में उन्नीस सौ सत्तावन से दो लाख रुपए। इक्कीस धन्वंतरी पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में है, उन्नीस सौ इकहत्तर में यह पुरस्कार स्थापित हुआ। बाईस बोरलॉग पुरस्कार कृषि की पैदावार में उल्लेखनीय योगदान के लिए उन्नीस सौ बानवे से यह पुरस्कार चल रहा है। चालीस राष्ट्रीय पुरस्कार, गणतंत्र दिवस पुरस्कार, नागरिक पुरस्कार ये है। भारत रत्न यह कला, साहित्य तथा विज्ञान या बड़े पैमाने पर जनसेवा में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुई थी। ये 26 जनवरी को भारत के राष्ट्रपति के द्वारा दिया जाता है। सर्वप्रथम भारत रत्न प्राप्त करने वाले थे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, डॉक्टर सर्वेपल्ली राधाकृष्णन एवं चंद्रशेखर वेंकट रमन। जनता पार्टी द्वारा इस पुरस्कार को 1977 में बंद कर दिया गया था, किंतु 1980 में कांग्रेस सरकार ने इसे फिर से शुरू किया। 1980 में दोबारा शुरू होने पर इसे सर्वप्रथम मदर टेरेसा को दिया गया। मरणोपरांत सर्वप्रथम श्री लाल बहादुर शास्त्री को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। श्री सत्यपाल आनंद ने राजीव गांधी को मरणोपरांत भारत रत्न देने की प्रक्रिया को मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में चुनौती दी थी। दो पद्म पुरस्कार। पद्म पुरस्कार भारत रत्न के बाद दूसरा बड़ा सम्मान है। इसे भी भारत रत्न के साथ 1977 में बंद कर दिया गया था तथा 1980 में फिर से शुरू किया गया। तीन पद्म पुरस्कार हैं। पहला पद्म पुरस्कार है पद्म विभूषण। सरकारी कर्मचारियों द्वारा की गई सेवाओं सहित किसी भी क्षेत्र में विशेष तथा उल्लेखनीय कार्य के लिए दिया जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है।
दूसरा पद्म पुरस्कार है पद्म भूषण। किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट कार्य करने के लिए दिया जाने वाला तीसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है। तीन, पद्मश्री। किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट कार्य के लिए दिए जाने वाला चौथा सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है। तीन, वीरता पुरस्कार। भारतीय थल सेना, वायुसेना एवं नौसेना के वीर और साहसी सैनिकों को विभिन्न पदकों से सम्मानित किया जाता है। इन पदकों का विवरण निम्न प्रकार है। पहला पदक है परमवीर चक्र। यह वीरता के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार या पदक है, जो थल, जल एवं वायु में दुश्मन के सामने बहादुरी के सर्वोत्कृष्ट प्रदर्शन या आत्म बलिदान के लिए दिया जाता है। यह मेडल या पदक कांस्य का बना होता है, जिस पर एक ओर इंद्रवज्र अंकित होता है, जबकि दूसरी ओर हिंदी एवं अंग्रेज़ी में परमवीर चक्र लिखा होता है। पदक को सैनिक अपनी कमीज के बाईं ओर बैंगनी रंग के रिबन से लगाता है। दूसरा चक्र महावीर चक्र। यह दूसरा सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार या पदक है, जो थल, जल एवं वायु में दुश्मन के सामने बहादुरी के सर्वोत्कृष्ट कार्य के लिए दिया जाता है। यह पदक स्टैंडर्ड चांदी का बना होता है, इसका आकार गोल होता है, जिसके एक ओर पाँच कोण वाले सितारे के बीच में राष्ट्र चिन्ह अंकित होता है, दूसरी ओर कमल तथा हिंदी एवं अंग्रेज़ी में महावीर चक्र लिखा होता है। पदक सफ़ेद तथा केसरी रिबन से पहना जाता है। तीन, वीर चक्र। यह तृतीय श्रेणी का वीरता पुरस्कार या पदक है जो थल, जल एवं वायु में दुश्मनों के सामने साहस, पराक्रम और आत्म बलिदान के लिए दिया जाता है। यह पदक भी स्टैंडर्ड चांदी का बना होता है। इसके एक ओर पाँच कोण वाला सितारा तथा अशोक चक्र एवं दूसरी ओर दो कमल अंकित होते हैं। पदक को नीली केसरी पट्टी के साथ पहना जाता है। चार, विशिष्ट सेवा मेडल। यह सेना के कर्मचारियों को असाधारण तथा उच्च कोटि के विशिष्ट सेवा कार्य के लिए दिया जाता है। नोट, पदक के साथ वीर को मासिक वजीफा भी दिया जाता है। चार, अशोक चक्र। यह पदक थल, जल और नभ में साहस, पराक्रम या आत्म बलिदान का अत्यंत ही सराहनीय कार्य दिखाने के लिए प्रदान किया जाता है। पाँच, जीवन रक्षा पदक। डूबने से, आग से या किसी भी तरह से प्राण बचाने के लिए प्रदर्शित साहस एवं वीरतापूर्ण कार्यों के लिए यह पदक प्रदान किया जाता है। इकतालीस, भारत रत्न से सम्मानित व्यक्ति। उन्नीस सौ चौवन में डॉक्टर सर्वेपल्ली राधाकृष्णन, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमण। 1955 में डॉक्टर भगवान दास, डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया, पंडित जवाहरलाल नेहरू। उन्नीस सौ सत्तावन में पंडित गोविंद बल्लभ पंत। 1961 में राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन। उन्नीस सौ बासठ में भारत रत्न से सम्मानित किया गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। उन्नीस डॉक्टर जाकिर हुसैन, डॉक्टर पांडुरंग वामन काणे। उन्नीस श्री लाल बहादुर शास्त्री मरणोपरांत। उन्नीस सौ इकहत्तर में श्रीमती इंदिरा गांधी, उन्नीस सौ पचहत्तर श्री वराह वेंकटगिरी, उन्नीस सौ छिहत्तर कुमार स्वामी कामराज मरणोपरांत, उन्नीस सौ अस्सी मदर टेरेसा, उन्नीस सौ तिरासी आचार्य विनोबा भावे मरणोपरांत, उन्नीस सौ सत्तासी खान अब्दुल गफ्फार खान, उन्नीस सौ अट्ठासी मखदुम गोपालन रामचंद्रन मरणोपरांत, उन्नीस सौ नब्बे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मरणोपरांत और नेल्सन मंडेला साउथ अफ्रीका के, उन्नीस सौ इक्यानवे श्री राजीव गांधी मरणोपरांत। अध्याय नौ चल रहा है, पृष्ठ चार सौ उनहत्तर। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत रत्न से सम्मानित किया गया इन लोगों को श्री राजीव गांधी मरणोपरांत, सरदार वल्लभ भाई पटेल मरणोपरांत, श्री मोरारजी देसाई। उन्नीस सौ बानवे श्री जे आर डी टाटा, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मरणोपरांत, सत्यजीत रॉय। उन्नीस सौ सत्तानवे अरुणा आसफ अली मरणोपरांत, गुलजारीलाल नंदा मरणोपरांत, ए पी जे अब्दुल कलाम। उन्नीस सौ अट्ठानवे M S Subbulakshmi, C Subrahmanyam, Shri Jayaprakash Narayan मरणोपरांत। उन्नीस सौ निन्यानवे प्रोफेसर अमर्त्य सेन, पंडित रविशंकर एवं गोपीनाथ बोरदोलोई को मरणोपरांत। सन 2001 में भारत रत्न दिया गया लता मंगेशकर को और उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को। बयालीस ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित साहित्यकार इस प्रकार हैं। वर्ष 1965 पुरस्कार विजेता जी शंकर कुरुप, कृति औडा कुजाई मलयालम में। उन्नीस सौ छियासठ में ताराशंकर बंदोपाध्याय को गणदेवता के लिए बंगला भाषा में। उन्नीस सौ सड़सठ के वी पुट्टप्पा व उमाशंकर जोशी रामायण दर्शनम कन्नड़ और निशीथ गुजराती के लिए। उन्नीस सौ अड़सठ में श्री सुमित्रा नंदन पंत को उनकी कृति चिदम्बरा के लिए जो हिंदी में है। उन्नीस सौ उनहत्तर में फिराक गोरखपुरी गुलेन नगमा उर्दू के लिए। 1970 में पुरस्कार विजेता रहे श्री विश्वनाथ सत्यनारायण श्रीमद् रामायण कल्प वृक्षम के लिए जो तेलुगु में लिखी है। उन्नीस सौ इकहत्तर में विष्णु डे कृति स्मृति सत्ता भविष्यत बंगला। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर श्री रामधारी सिंह दिनकर उनकी कृति उर्वशी के लिए जो हिंदी में है। उन्नीस सौ तिहत्तर पुरस्कार विजेता गोपीनाथ मोहंती एवं डी आर बेंद्रे कृति माली मटाल उड़िया और चार तार कन्नड़। वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर विष्णु सखा खांडेकर कृति ययाति मराठी में। उन्नीस सौ पिचहत्तर पुरस्कार विजेता ए वी अखिलंदम कृति चित्तपावन तमिल में। उन्नीस सौ छिहत्तर श्रीमती आशापूर्णा देवी कृति प्रथम प्रतिश्रुति बंगला में। उन्नीस सौ सतहत्तर डॉक्टर के शिवराम कारंत कृति मुकज्जिया कनसुगुल कन्नड़ में। उन्नीस सौ अठहत्तर डॉक्टर सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय कृति कितनी नावों में कितनी बार हिंदी।
वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी डॉक्टर वीरेंद्र कुमार भट्टाचार्य, उनकी कृति मृत्युंजय असमिया में। 1980 एस के पोटकट, ओरु देसातिने कथा मलयालम में। उन्नीस सौ इक्यासी श्रीमती अमृता प्रीतम, कागज़ ते कैनवस पंजाबी। उन्नीस सौ बयासी श्रीमती महादेवी वर्मा, यामा हिंदी के लिए। उन्नीस सौ तिरासी वेंकटेश अयंगर, चिकवीर राजेंद्र तेलुगु में। उन्नीस सौ चौरासी पुरस्कार विजेता तक्षी शिवशंकर पिल्लई, कृति कायर मलयालम में। उन्नीस सौ पिचासी पन्नालाल पटेल, कृति मानवीनी भवाई गुजराती। उन्नीस सौ छियासी पुरस्कार विजेता सच्चिदानंद राउतराय उड़िया साहित्य के लिए। उन्नीस सौ सत्तासी साहित्यकार विष्णु वामन शिरवाडकर मराठी साहित्य के लिए। उन्नीस सौ अट्ठासी पुरस्कार विजेता डॉक्टर सी नारायण रेड्डी तेलुगु साहित्य के लिए। उन्नीस सौ नवासी कुर्रतुल एन हैदर उर्दू साहित्य के लिए। 1990 पुरस्कार विजेता विनायक कृष्ण गोकाक कन्नड़ साहित्य के लिए। उन्नीस सौ इक्यानवे सुभाष मुखोपाध्याय बंगला साहित्य के लिए। उन्नीस सौ बानवे पुरस्कार विजेता नरेश मेहता हिंदी साहित्य के लिए। उन्नीस सौ इक्यानवे सॉरी उन्नीस सौ तिरानवे डॉक्टर सीताकांत महापात्र उड़िया साहित्य के लिए। उन्नीस सौ चौरानवे पुरस्कार विजेता।